Gym motivation reels are blowing up right now and racking up insane views. और ऐसे रील एडिटर्स की डिमांड बहुत ज्यादा है क्योंकि कुछ गिने चुने ही वीडियो एडिटर्स हैं जिनको इस तरह की एडिटिंग टेक्निक के बारे में पता है और यूट्यूब पर भी इसके ना के बराबर tutorial हैं। इसलिए मुझे अपने टेलीग्राम कम्युनिटी पे भी मैसेज आया था कि इस तरह के tutorial बनाएं। तो आप सभी लोगों की रिक्वेस्ट पे पेश है आज का tutorial, जिसके अंदर मैं रिवील करूंगा ये सीक्रेट टेक्निक्स जो कि बहुत ही कम वीडियो एडिटर्स को पता है, like powerful text reveal effect, cinematic colour grading जो कि इस तरह के मोटिवेशन में यूज की जाती है, जिससे कि ओवरऑल लुक काफी ड्रामेटिक लगती है और रील का इम्पैक्ट और भी अमेजिंग हो जाता है। Trending rounded rectangle mask effect जो कि आजकल बहुत ही ज्यादा ट्रेंड में है। साथ ही साथ मैं आपको ये भी सिखाऊंगा कि इसी After Effects प्रोजेक्ट को किस तरह से After Effects के टेम्पलेट में कन्वर्ट कर सकें, ताकि कोई भी सिंपली ड्रैग एंड ड्रॉप करके इस प्रोजेक्ट से नए प्रोजेक्ट को क्रिएट कर सके। और लास्ट में मैं आपको ये भी सिखाऊंगा कि इसी को प्रीमियर प्रो के प्रीसेट यानी कि मॉगट प्रीसेट यानी कि मोशन ग्राफिक्स प्रीसेट में किस तरह से कन्वर्ट कर सकते हैं, ताकि अगर आपको After Effects नहीं आता है तो भी आप इसको सिंपली ड्रैग एंड ड्रॉप करके यूज कर सकते हो। बाय the way, ये दोनों प्रीसेट्स आपको मेरी वेबसाइट से मिल जाएंगे, जिनका प्राइस मैंने बहुत ही कम रखा है ताकि आप मुझे सपोर्ट कर सको, क्योंकि आपको पता ही है एडसेंस हमारे जैसे न्यू क्रिएटर्स को ना के बराबर पैसे देता है। Let's create a new composition. चलो एक नई कंपोजिशन बना लेते हैं। तो यहाँ पर क्लिक करेंगे, उसके बाद यहाँ से आप एक सोशल प्रीसेट ले सकते हैं और वो होगा नए 1080 बाई 920। अगर आपके पास पुराना वर्जन है तो मैनुअली आप टाइप कर सकते हैं 1080 बाई 90। ड्यूरेशन अभी कोई भी आप ले सकते हैं, अभी 15 सेकंड है बाय डिफॉल्ट, तो अभी मेरे इसमें रहने दें क्योंकि लास्ट टाइम मैंने 15 सेकंड का कोई प्रोजेक्ट बनाया होगा। एंड बैकग्राउंड कलर ले लेंगे हम ब्लैक और ओके प्रेस कर देंगे। तो ये हमारी एक न्यू कंपोजिशन आ गई है। अब इसके अंदर हम ड्रॉप करेंगे अपनी वीडियो क्लिप को। तो ये क्लिप है, अब इसको हम ड्रॉप कर लेते हैं यहाँ पर, आप देख सकते हैं। तो इसको हम करेंगे थोड़ा सा जूम, तो हमारा जो जूम है वो रखेंगे हम 105 के आसपास, समथिंग लाइक this. इसकी पोजीशन को हम थोड़ा एडजस्ट कर लेंगे, समथिंग लाइक दिस, थोड़ा और स्केल कर लेते हैं। अच्छा, इसके अंदर क्योंकि हमारा सब्जेक्ट थोड़ा सा ऐसा है या फिर ये इमेज जो है वीडियो है थोड़ा सा ऐसा, तो यहाँ से कटेगा, तो इस चीज़ का ध्यान रखना है आपको। तो चलो इसके अंदर चल जाएगा, बाकी आप इसके अंदर कोई दूसरी वीडियो क्लिप को ले सकते हैं। तो सपोज करिए अभी ये हो गया, अभी इसको अच्छा फ्लिप करके देख लेते हैं। तो राइट क्लिक करेंगे और यहाँ से जाएंगे transform and then flip horizontal. उसके बाद ये आ गई यहाँ पर, ओके थोड़ा सा इसको इधर कर लेते हैं, बट ये दोनों साइड से ही कटेगा क्योंकि थोड़ा साइड में था, तो इसको अभी हम अंडू कर लेते हैं, यहीं पर ही रहने देते हैं। ठीक है, इसको हमने इतना स्केल क्यों किया है मैं बताऊंगा इसके बारे में भी। तो अभी हम ये रख लेते हैं। ये करने के बाद अब हम इसमें करेंगे पहले इंट्रो जूम इफेक्ट क्रिएट। तो उसके लिए हम यहाँ पर एस दबाएंगे स्केल और यहाँ से आ जाएंगे एक सेकंड पे, यहाँ पर एक की फ्रेम को ऐड कर देंगे। अब प्ले हेड को स्टार्टिंग में ले जाएंगे और यहाँ से थोड़ा सा इसको हम काफ़ी इंक्रीज कर देंगे, जूम इन कर देंगे समथिंग लाइक दिस, और उसके बाद प्ले करेंगे। ये देखिए कुछ ऐसे आता है। अब इन दोनों की फ्रेम को सिलेक्ट करके एफ नाइन दबाएंगे जिससे कि ये ईजी हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर ग्राफ्स के अंदर आएंगे और यहाँ पे ग्राफ को ऐसे ड्रॉ करेंगे तो ये हैंडल्स शो हो जाएंगे और इसको ड्रैग करके बिल्कुल इधर कर देंगे और अब प्ले करके देखेंगे तो देखिए ये कुछ ऐसे आएगा। अगर आपको लग रहा है थोड़ा स्लो आ रहा है तो ये वाला जो हैंडल है इसको भी आप थोड़ा सा यहाँ पर ड्रैग कर सकते हैं। ऐसी ओके, आई थिंक पहले वाला ज़्यादा अच्छा लग रहा है तो अंडू कर लेते हैं and this one looks just amazing. Okay, और यहाँ पर आने के बाद जैसे ये आ गया, यहाँ पर ये स्टैटिक हो जाता है, हमें स्टैटिक नहीं चाहिए। यहाँ पर भी हम चाहते हैं कि थोड़ा सा जूम आउट होता रहे, इसीलिए हमने इसके अंदर गैप रखा। अगर हम इसकी जो प्रॉपर्टी है इस सेकंड वाले की फ्रेम की हंड्रेड रखते देन हम इसको स्केल और जूम आउट नहीं कर पाते। तो इसको अब हम ले जाते हैं तीन सेकंड पे के अराउंड और यहाँ पर इसको कर देते हैं वन हंड्रेड। तो यहाँ पर इसको कर लेते हैं वन हंड्रेड तो नहीं हो पाएगा, आई थिंक ये इतना ही हो पाएगा क्योंकि नहीं तो फिर इस साइड ब्लैक बार्स आएंगे जो हमें नहीं चाहिए। तो अभी देखते हैं, ये देखिए इसके साथ ये इसके अंदर मोशन ऐड होती रहेगी। ओके, दैट्स गुड। अब क्या करते हैं, अब पोजीशन में ले लेते हैं और इसका कारण ये भी है कि हमें इसमें विगल इफेक्ट डालना है थोड़ा सा, तो उसके लिए भी इसका जूम होना जरूरी थी, इसलिए इसके लिए हमें इतना जूम करना जरूरी था। और अभी भी जैसे हमने कर दिया तो भी इसके अंदर इशू आएगा, यहाँ पर ब्लैक बार शो हो सकते हैं। अब इसको फिट कर लेते हैं। तो उसके लिए अब यहाँ पर विगल इफेक्ट डालने के लिए यहाँ पर जाएंगे और यहाँ से कंट्रोल स्पेस दबाएंगे जिससे कि इफेक्ट्स यहीं से हम सर्च कर सकते हैं। अगर आपको नहीं पता है तो this is an FX console plugin जो कि बिल्कुल फ्री है, वो आप डाउनलोड कर सकते हैं। And then from here we can search wiggle और यहाँ से विगल पोजीशन यहाँ पर आपको दिख जाएगा। सिंपली इसको सिलेक्ट कर लेना है तो ये इस पे अप्लाई हो जाएगा। और उसके बाद यहाँ पर इफेक्ट्स कंट्रोल में आना है, यहाँ पर विगल का यहाँ से अमाउंट वगैरह हम चेंज कर सकते हैं। तो विगल वन सेकेंड रहने देते हैं और विगल अमाउंट को अभी फिफ्टी है तो प्ले करके देख लेते हैं बाय डिफॉल्ट कैसा लग रहा है। यस, हल्का सा मोशन इसके अंदर ऐड हो गया है which looks just amazing. Okay, तो फिफ्टी भी ठीक है। अगर आपको ज़्यादा लग रहा है, देखिए यहाँ पर ब्लैक बार आ गए हैं, तो लेट्स से इसको फिफ्टी की जगह हम कर लेते हैं ट्वेंटी। इसके अंदर सटल मोशन होगी, हैंड हेल्ड मूवमेंट आएगी तो और भी ज़्यादा अमेजिंग लगेगा। ठीक है, इसके अंदर सटल मूवमेंट आ गई है और काफ़ी अब अमेजिंग लग रहा है और ब्लैक बार भी हमें नहीं शो हो रहे हैं, तो that's amazing. So now it's time to add the colour grading और do the colour grading to this, ताकि ये थोड़ा सा और अमेजिंग लगे। उसके लिए हम अगेन यहाँ पर क्लिप को सिलेक्ट करेंगे, कंट्रोल स्पेस दबाएंगे, सर्च करेंगे टिंट एंड क्लिक करेंगे, that would apply the tint. So ये देखिए ब्लैक एंड वाइट ये हमारी वीडियो हो जाएगी। तो इसको अब हमें करना है यहाँ से कम, जितना भी आपको अच्छा लगे यहाँ से इफेक्ट, उस इफेक्ट के हिसाब से आप इसको कलर ग्रेडिंग कर सकते हैं। Okay, so I think looks amazing. अगर मैं आपको प्ले करके दिखाऊं तो ये देखिए काफ़ी अमेजिंग यहाँ पर लग रहा है। सो कलर ग्रेडिंग और अगर आपको और कम करना है तो आपको थोड़ा सा और डिफरेंट रिजल्ट मिल जाएगा। 71 मैं इसके अंदर रख रहा हूँ, सो इतना ही गुड है। और बाकी एक बार हम इस पे चाहें तो आप कर्व्स एडजस्टमेंट या फिर लेवल्स एडजस्टमेंट भी अप्लाई कर सकते हैं, बट अभी के लिए इसको हम अप्लाई नहीं करते हैं। अब हमारा टाइम है कि इसके अंदर फ्लिकर इफेक्ट को क्रिएट करना है and for that purpose will come over here और यहाँ पर राइट क्लिक करेंगे न्यू एंड यहाँ से हम सिलेक्ट कर लेंगे सॉलिड और यहाँ से मेक श्योर कलर जो है वो ब्लैक होना चाहिए। ओके प्रेस करेंगे, ओके प्रेस करेंगे एंड यहाँ से इसका ब्लेंडिंग मोड हम चेंज कर देंगे सॉफ्ट लाइट। सॉफ्ट लाइट करते ही देखिए थोड़ा सा हमारा ये डार्क हो गया है। आप देख सकते हैं if I turn this off, ये विदाउट एंड ये दिस इज आफ्टर। अब हमें क्या करना है, we have to come here in the beginning, press T for the opacity, जिससे कि ओपेसिटी यहाँ पर शो हो जाएगी and will add a key frame right over here. उसके बाद यहाँ से कुछ की फ्रेम आगे जाएंगे थोड़ा सा and then will make it zero, तो ये कुछ ऐसे दिखाई देगा आपको। एंड उसके बाद थोड़ा सा और आगे आएंगे, अब की बार इसको वापस 100 कर देंगे। Okay, now we got 3 key frames right over here. आप देख सकते हैं यहाँ पर इसको ज़्यादा जूम इन करके भी आप एग्जैक्ट कर सकते हैं। जैसे ये वाला हो गया हमारा यहाँ पर, दूसरा हो गया यहाँ पर। ओके, ठीक है। अब इन सबको सिलेक्ट कर लेते हैं और F9 दबा देते हैं, जिससे कि ये इजी हो जाएगा। अब हम इसको प्ले करके देखते हैं। ये देखिए हमारा फ्लिकर थोड़ा सा स्टार्टिंग में आ रहा है। वी वांट कि ये पूरी क्लिप पे थ्रू आउट अप्लाई हो जाए। अब मैनुअल वे तो ये हो सकता है कि we can add different key frames जो कि हम मैनुअली ऐड कर सकते हैं या इन्हीं को कॉपी पेस्ट कर सकते हैं। और second way which is the easy way and the professional way is just by coming over here, जिसके लिए हम यहाँ पर आएंगे ओपेसिटी पे, ये जो स्टॉप वॉच है इस पे क्लिक करना है आपको वाइल होल्डिंग एंड ऑल या ऑप्शन को प्रेस करके रखना है, यहाँ पर क्लिक कर देंगे तो ये आ जाएगा यहाँ पर। यहाँ पर टाइप करना है लूप आउट, तो ये आ जाएगा लूप आउट एक्सप्रेशन। इसको आपको सिलेक्ट कर लेना है एंड एंटर प्रेस कर देना है और कहीं और क्लिक कर देना है और बस ये हमारा लूप आउट हो गया। And now if we see the preview, let's see what happens. तो आप देख सकते हैं थ्रू आउट द क्लिप इसके अंदर फ्लिकर हो रहा है। अभी सपोज करिए कि आपको लग रहा है कि इसकी स्पीड ज़्यादा है, कुछ ज़्यादा ही स्पीड से फ्लिकर हो रहा है, तो आप उसको कंट्रोल करने के लिए क्या कर सकते हैं, you can select all the key frames और उसके बाद ऑल्ट या ऑप्शन प्रेस करके रखना है, इसको ड्रैग कर लेना है लास्ट वाले की फ्रेम को, तो उससे ये सब का जो डिस्टेंस है वो थोड़ा सा दूर हो जाएगा और उसके बाद आपको कुछ ऐसा इफेक्ट मिलेगा। ओके, और अगर आपको और ज़्यादा करना है तो और कर सकते हैं। ओके, आई थिंक पहले वाला ज़्यादा अच्छा था, थोड़ा सा वापस ले आता हूँ। ठीक है, अगर वापस करना है, अगर फास्ट करना है तो इसको आप वापस ले आए तो ये और भी ज़्यादा फास्ट हो जाएगा। देखिए राइट। सो मैं अंडू कर लेता हूँ। आई थिंक यहाँ पर मुझे सही लग रहा है, बाकी आपको जैसा भी अच्छा लगे आप वैसा कर सकते हैं। ओके, तो ये हो गया हमारा। अब now it's time to add the text. यहाँ पर आने के बाद हम इसके ऊपर ऐड करेंगे अपना टेक्स्ट। तो टेक्स्ट ऐड करने के लिए हम प्रेस करेंगे कंट्रोल एंड टी या command O T if you are using the Mac, और उसके बाद यहाँ पर क्लिक कर देंगे और समथिंग लाइक दिस। यहाँ पर हम चाहेंगे अपना टेक्स्ट ऐड करना और यहाँ पर हम टाइप कर देंगे अगर तू, और यहाँ पर एंटर प्रेस करेंगे, ठीक है। तो अगर तू जिम जाके, ये मैंने इसमें टेक्स्ट किया है क्योंकि ओरिजिनल जो रील थी उसके अंदर ऐसा ही कुछ था, तो मैंने बस सिंपली वही ले लिया है। And will come over here और अलाइन करेंगे हॉरिजॉन्टली इसको यहाँ पर, ठीक है। और इसके लिए मैंने फॉन्ट जो यूज़ किया है that is the Poppins black. आप कोई भी यूज़ कर सकते हैं, मुझे ये ज़्यादा बेटर लगा क्योंकि ओरिजिनल में टेक्स्ट वाज नॉट गुड। अगर आप ये ओरिजिनल देखें तो ये वाली मैंने क्लिप देखी थी, तो आप देख सकते हैं इसके अंदर टेक्स्ट बहुत ही स्मॉल है जो कि अच्छा भी नहीं लग रहा है, ठीक है। तो इसलिए हम बड़ा टेक्स्ट लेंगे ताकि ईजिली रीड आउट हो सके और ईजिली और अमेजिंग भी लगे। और उसके लिए मैंने, आप देख सकते हैं सेटिंग्स, साइज जो लिया है दैट इज 146 और यहाँ पर जो इसकी लाइन स्पेसिंग है वो 110 पिक्सल करी है। आप इसको बड़ा उठा के नीचे ऊपर भी कर सकते हैं, ठीक है, ताकि ये गैप इन दोनों का कम हो जाए। एंड ये जो हमारा स्पेसिंग है उसको मैंने किया है माइनस फोर्टी थ्री, जिससे कि टेक्स्ट क्लोजर हो जाते हैं। तो समथिंग लाइक दिस आप कोई भी कर सकते हैं, समथिंग लाइक दिस। और उसके बाद आप देख सकते हैं फिल ओपेसिटी ब्लैक है ऑब्वियसली, और यहाँ से थोड़ा सा, और ये पैराग्राफ को हमने कर लिया है सेंटर, ओके। तो ये अभी लग रहा है अच्छा, देख सकते हैं। लेकिन जहां पर व्हाइट पार्ट आ रहे हैं तो इसको थोड़ा सा रीड आउट करने में प्रॉब्लम होगी। तो for that purpose we are going to add इस पे ड्रॉप शेडो। सो यहाँ पे इसको सिलेक्ट करेंगे, राइट क्लिक करेंगे और यहाँ से लेयर स्टाइल्स के अंदर जाएंगे। यहाँ से हम कर लेंगे select drop shadow. Drop shadow add करते ही देखिए इसके अंदर ड्रॉप शेडो ऐड हो गई है। ड्रॉप शेडो की क्या सेटिंग करनी है उसको हम यहाँ से देखेंगे। इसकी जो कलर की ओपेसिटी अभी 75% है, इसको 100 कर देंगे। और जो डिस्टेंस है, जैसे यहाँ पर डिस्टेंस 5 है, अगर हम इसको इंक्रीज करते हैं तो आप देख सकते हैं यहाँ पर ये देखिए डिस्टेंस थोड़ा सा दूर जाता जाएगा यहाँ पर, तो हम ही इसको इतना ही रख लेते हैं। यहाँ से फिर स्प्रेड का ऑप्शन है, स्प्रेड इसको हम थोड़ा सा इंक्रीज करेंगे। जैसे स्प्रेड करने से शार्प हो रही है, हम इसको वापस जीरो पे ही रखेंगे। Then we have the size, तो साइज को थोड़ा सा इंक्रीज कर लेंगे जिससे कि ये थोड़ा सा ब्लरी हो जाएगा। ओके, तो इसकी जो शार्प एजेस हैं वो खत्म हो जाती हैं और ये अब अच्छा लग रहा है, ठीक है। तो आपको बस यही सेटिंग करनी है। फर्स्ट इज ओपेसिटी जिसको 100 करना है, एंड डिस्टेंस को 15 रखना है एंड साइज को 20 करना है। तो यहाँ से आप एंगल भी चेंज कर सकते हैं। तो अभी एंगल 120 है, तो हम जैसे ही जिधर भी शेडो का रखना चाहते हैं उधर हम इसको कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं इसको यहाँ पर कर लेता हूँ। तो मैंने अभी इसके जो एंगल को कर दिया है यहाँ पर 89, ओके, तो उससे ये कुछ ऐसे हमारा शो हो रहा है। सो, अभी इसके लेवल को हम चेंज कर लेते हैं ताकि हम इजीली आइडेंटिफाई कर सकें कि ये हमारा टेक्स्ट है। तो इस लेवल पे क्लिक करेंगे और यहाँ से ले लेते हैं सायन। तो इजीली हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं दैट दिस माई टेक्स्ट और दिस इज़ आवर टेक्स्ट. तो इसको लाना है यहाँ पर, जहाँ पर ये आ जाए, यहाँ पे आने के बाद तो हम इसको ड्रैग करके यहाँ पर कर देंगे। बट अभी इसके अंदर ये प्रॉब्लम है कि ये सिंपल ऐसे ही आ रहा है जो कि हमें नहीं चाहिए। तो उसके लिए हम यहाँ पर इसको ओपन करेंगे, लेयर स्टाइल को बंद कर देते हैं इस एरो पर क्लिक करके, टेक्स्ट को सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पर एनिमेट और यहाँ से हम सिलेक्ट कर लेंगे ओपेसिटी। तो ओपेसिटी यहाँ पर आ जाएगी। रेंज सिलेक्टर को ओपन करेंगे और यहाँ से इसकी ओपेसिटी को कर देंगे जीरो के और यहाँ से जाएंगे स्टार्टिंग में, स्टार्टिंग में इसकी ओपेसिटी रहेगी जीरो। सो स्टार्ट यहाँ पर कर देंगे जीरो से और, और यहाँ से हम जाएंगे लेट्स से थ्री सेकेंड पे, इसको वापस हंड्रेड कर देंगे। तो आप प्ले करके देखते हैं, तो देखिए टेक्स्ट एनिमेट होके आना शुरू हो गया है। अभी थोड़ा सा इसको और हम बढ़िया करते हैं, सबको सिलेक्ट कर लेते हैं दोनों की फ्रेम्स को, press F nine to easy ease और यहाँ पर आएंगे और यहाँ से इसको सिलेक्ट करेंगे और इसको हम ऐसे कर लेते हैं ऐसे। पर आई थिंक इसमें कुछ खास फर्क पड़ेगा नहीं क्योंकि पोजीशन नहीं है। तो चलो देखते हैं। ओके ठीक है, अच्छा नहीं लग रहा है तो अंडू कर लेते हैं। तो इसके की ग्राफ को नॉर्मल ही रख लेते हैं, एफ नाइन वाला इजी ईज, ताकि थोड़ा सा सही लगे। सो काफ़ी अब अच्छा लग रहा है। अब चाहें तो हम इसके अंदर और चीज़ भी ऐड कर सकते हैं। तो एनिमेशन में यहाँ पर ऐड करेंगे और यहाँ पर प्रॉपर्टी और यहाँ से हम से कर लेते हैं पोजीशन, और पोजीशन करने के बाद यहाँ पर देखिए इसके अंदर फर्स्ट की फ्रेम पे जाएंगे और इसकी जो पोजीशन है उस पे एक की फ्रेम को ऐड करेंगे और इस की फ्रेम को ले जाएंगे हम वापस यहाँ पर, ऐसे थोड़ा सा आगे ले जाएंगे और यहाँ से इसकी पोजीशन को ड्रैग करके इंक्रीज करेंगे। तो ये देखिए पोजीशन इसकी नीचे जाएगी। तो अब प्ले करके देखते हैं, थोड़ा सा कम हुआ है तो अभी इसकी पोजीशन को और ज़्यादा इंक्रीज करते हैं। तो फर्स्ट की फ्रेम पे वापस आ जाएंगे और इसकी पोजीशन को जैसे यहाँ पर हमने नीचे रख लिया है। ओके, नीचे आ गई। आप प्ले करके देखेंगे, आप प्ले करके देखेंगे, ये कुछ इस तरह से आएगा। ओके, सो काफ़ी अच्छा लग रहा है। अब इन दोनों को सिलेक्ट करके एफ नाइन दबा सकते हैं आप, ताकि थोड़ा सा और स्मूथ हमारी एनिमेशन हो जाए। ये देखिए काफ़ी अमेजिंग लग रहा है। एंड अब क्या करेंगे, अब इस पे हम ऐड करेंगे अपना विगल इफेक्ट। सो हमने इस पे ऑलरेडी अप्लाई किया था क्लिप पे, तो इसी में जाएंगे और यहाँ से इस विगल एंड ट्रांसफॉर्म दोनों को कॉपी कर लेंगे एंड सेम इसको हम पेस्ट कर देंगे अपने टेक्स्ट पे। और इसकी जो वेरिएशंस है उसको थोड़ा सा हम अलग रखेंगे। विगल की स्पीड वन सेकेंड है या फिर इसकी जो स्पीड है इसको थोड़ा सा इंक्रीज कर देंगे लेट्स से यहाँ पर, ताकि थोड़ा वेरिएशन हो जाए और इसके अंदर अलग से मोमेंट दिखाई दे। तो अब प्ले करके देखते हैं। यस, देखिए इसके अंदर जो शेक इफेक्ट या फिर थोड़ा विगल इफेक्ट बन गया है जो कि काफी अमेजिंग और डायनेमिक लगता है। अच्छा, अब इसके टेक्स्ट के पीछे हम जो इलेक्ट्रिक इफेक्ट है वो थोड़ा सा डालेंगे। तो यहाँ आ जाएंगे और अपने टेक्स्ट को डुप्लीकेट करेंगे, प्रेस करेंगे कंट्रोल डी कमांड डी, जिससे डुप्लीकेट हो जाएगा। अब नीचे वाले को सिलेक्ट करना है और यहाँ पर कंट्रोल स्पेस दबाएंगे, विल ऐड रफन एजेस, तो रफन एजेस के अंदर ऐड हो जाएगा और इसको अब हमें ओपन कर लेना है। सो ओपन करने के बाद टेक्स्ट को ऑफ कर देते हैं और इफेक्ट्स में रफन एज को ओपन कर लेते हैं। अब यहाँ से टेक्स्ट स्टार्ट हो रहा है तो यहीं पर आ जाते हैं, एक बार देख लेते हैं जहाँ से टेक्स्ट स्टार्ट हो रहा है। अब जो बॉर्डर है इस पे एक की फ्रेम को ऐड करेंगे और इसको इंक्रीज कर देंगे और देखेंगे ये कहाँ पर हमारा टेक्स्ट गायब हो रहा है। तो ऊपर वाले को अभी बंद कर लेते हैं, यहाँ इसको सोलो कर लेते हैं या फिर तो यहाँ पर क्लिक करेंगे तो सोलो हो जाएगा, तो हमें दिख जाएगा कि कैसा हमारा को लग रहा है। तो इसके बॉर्डर को हम इंक्रीज करते हैं समथिंग लाइक दिस, जहाँ पर हमारा ये टेक्स्ट देख सकते हैं आप बिल्कुल क्लाउड बन गया। और थोड़ा सा और इसको आगे ले जाएंगे जहाँ तक ये आ रहा है, समथिंग लाइक दिस, और यहाँ पर इसको और इंक्रीज कर देंगे। ओके, तो ये देखिए कुछ इस तरह का इफेक्ट बन गया है। एंड then इसके बाद ऊपर हम आएंगे शार्पनेस में, तो इसको भी इंक्रीज करके देखते हैं कैसा लगता है। ओके, चाहे तो आप इंक्रीज कर सकते हैं या लोअर डाउन कर सकते हैं। लोअर डाउन करेंगे तो इसकी ओपेसिटी थोड़ी कुछ ऐसे आ जाएगी। ठीक है, तो ये काफ़ी अच्छा लग रहा है। तो आप प्ले करके देख सकते हैं इसके बॉर्डर पे, तो ये आपको किस तरह का चाहिए, कैसा इफेक्ट चाहिए वो आप यहाँ से कर सकते हैं। और इसको हम थोड़ा सा स्केल भी कर लेते हैं, तो एस दबाएंगे, इसको थोड़ा सा स्केल कर लेते हैं समथिंग लाइक दिस। ओके, और अब इसके ऊपर हम ऐड करेंगे टिंट। सो कंट्रोल स्पेस दबा के टिंट इफेक्ट को इसमें ऐड कर देंगे। टिंट होने के बाद इसके कलर को अब चेंज करेंगे, व्हाइट को सिलेक्ट करके इफेक्ट्स कंट्रोल में व्हाइट को सिलेक्ट करके, और यहाँ से हम ले लेते हैं let's say orange, and black को, ब्लैक ब्लैक तो इसके अंदर है ही नहीं, तो सिर्फ व्हाइट को इफेक्ट करेंगे। और इसके ऊपर अब हम ऐड करेंगे glow effect. So control space दबाएंगे, यहाँ पर टाइप कर लेंगे ग्लो। अगर आपके पास डीप ग्लो इफेक्ट है तो आप वो यूज़ कर सकते हैं, यही तो नॉर्मल भी कर सकते हैं। तो जैसे ही ग्लो इफेक्ट हमने इसमें अप्लाई किया, यहाँ से आपको सिलेक्ट कर लेना रिक्वायर्ड फॉर टेक्स्ट, एंड इसके रेडियस को आप थोड़ा सा कम कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग, अगर आपको ज़्यादा इसके अंदर ये ग्लो लग रही है तो समथिंग लाइक दिस। और आप प्ले करके देखते हैं तो देखिए काफ़ी अच्छा लग रहा है। और जो डीप ग्लो इफेक्ट है इसको आप लास्ट में अप्लाई करें, क्योंकि ये आपके जो वीडियो है उसको थोड़ा सा स्लो कर देता है रेंडरिंग को, क्योंकि ये काफ़ी हैवी इफेक्ट है। तो अभी इसको मैंने हाफ करा है ताकि हाफ करने के बाद आपको कुछ ऐसा शो होगा, बट डोंट वरी, ये फाइनली हमारे फाइनल आउटपुट में ठीक हो जाएगा। और अगर आपके पास डीप ग्लो इफेक्ट नहीं है तो आप नॉर्मल भी अप्लाई कर सकते हैं। तो मैं शो कर देता हूँ, इस एफएक्स को ऑफ कर लेते हैं। यहाँ पर हम सर्च करेंगे ग्लो, तो ग्लो इफेक्ट आ गया है। तो ग्लो इफेक्ट के अंदर आप देख सकते हैं ये डिफॉल्ट सेटिंग है। डिफॉल्ट सेटिंग में कुछ ऐसे आएगा। तो यहाँ से हम इसको सेटिंग को चेंज कर सकते हैं। तो यहाँ पर कंपोजिशन ऑन टॉप करके देखते हैं। ओके, इससे कुछ नहीं हो रहा है। बिहाइंड, तो ओरिजिनल ऐड ये तो सेम ही रहेगा। यहाँ से ग्लो थ्रेशोल्ड को हम एडजस्ट करके देख लेते हैं, ग्लो रेडियस को, ग्लो इंटेंसिटी को।
ऑलराइट, थोड़ा ऐसा आ गया है। अब इसको इफेक्ट को एक बार और डुप्लीकेट करते हैं तो कंट्रोल डी कमांड डी। देख सकते हैं कि आप जो ग्लो इफेक्ट है उससे इतना अच्छा रिजल्ट नहीं आता है, जो कि हमें डीप ग्लो प्लगइन से इमीडिएटली मिल जाता है। देख सकते हैं इट्स नॉट लुकिंग गुड। तो बाकी आप इसके इसके साथ भी जा सकते हैं। ओके, सो मैं अभी के लिए बंद कर देता हूँ और इस पे हम डीप ग्लो इफेक्ट को ही अप्लाई करके रखेंगे। ओके, सो ये हमारा डीप ग्लो हो गया। देख सकते हैं आप दिन रात का अंतर है इस इफेक्ट में और उस इफेक्ट में। और अगर होगा तो उसमें आपको थोड़ा सा ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी, उसके अंदर बहुत सारी सेटिंग्स कुछ और चेंज करने की पड़ेंगी and will be able to see the final result. तो ये हो गया है। अब यहाँ से इसको अनसोलो कर देते हैं, जिससे हमारी सारी लेयर विजिबल्स हो जाएंगी। और अब प्ले करके देखते हैं। एंड आप देख सकते हैं अब ये काफ़ी अमेजिंग लग रहा है। ओके, तो इसको थोड़ा सा हम टेक्स्ट को स्केल भी कर ले सकते हैं ताकि और ज़्यादा दिखाई दे, और इसको रोटेट भी करेंगे आप तो रोटेशन भी कर सकते हैं इसमें। इसको अगर मैं फुल दिखाऊं, ऑलराइट, सो कुछ ऐसा लग रहा है ये इफेक्ट, जो कि अमेजिंग है। अब मैं आपको दिखाता हूँ दूसरा तरीका। ये तो था एक सिंपल तरीका। दूसरा, आप इसमें स्टॉक फुटेज भी ऐड कर सकते हो इसकी, कुछ इसी तरह की, जो कि मैं दिखाया था आपको। तो उसके लिए हम इसको बंद कर देते हैं नीचे वाली लेयर को, because we don't want that. अब हम इसमें ऐड करेंगे लेट्स से फुटेज, तो उसको उसके लिए ये आपको मिल जाएगी एक्सरसाइज फाइल्स के अंदर। तो ये वाली है और इसको हम ले आएंगे टेक्स्ट के नीचे। तो ये आ गई। अब इसको थोड़ा सा स्केल डाउन कर लेते हैं। ओके, और इसकी जो अभी ये हॉरिजॉन्टल है इसको वर्टिकल करेंगे, तो इसकी रोटेशन को हम कर लेंगे 90 डिग्री। सो आर प्रेस करेंगे, यहाँ से वी कैन टाइप 90, तो इससे ये ऐसे हो जाएगी। अब इसको हम स्केल करके फिट कर देंगे। सॉरी, रोटेशन नहीं करना है, तो इसको ऐसे ही लेंगे और इसको हम अपने टेक्स्ट के यहाँ पर ले आएंगे, समथिंग लाइक दिस। और इसके ब्लेंड मोड को चेंज कर देंगे ऐड, जिससे कि ब्लैक बैकग्राउंड गायब हो जाएगी। तो ऐड ये कर दी हमने इसकी चेंज। तो ये देखिए इसके पीछे आ गए टेक्स्ट के, आप देख सकते हैं। ओके, चाहें तो आप इसकी ओपेसिटी को थोड़ा सा कम कर सकते हैं। सो प्रेस टी और इसकी ओपेसिटी को थोड़ा सा हम कर लेते हैं कम, समथिंग लाइक दिस। सो आप देख सकते हैं अभी ये कुछ ऐसा लग रहा है, लेकिन इसके अंदर शार्प एजेस वगैरह हैं। तो उसको फिक्स करने के लिए हम इस पर क्रिएट करेंगे मास्क। तो ऊपर आ जाएंगे और यहाँ से हम एक्लिप्स टूल ले लेंगे, एप्स टूल, और मेक श्योर ये वाली लेयर सिलेक्ट हो। उसके बाद यहाँ आएंगे और यहाँ पर एक मास्क को ड्रॉ कर देंगे, समथिंग लाइक दिस। लेकिन अभी भी इसके ऊपर शार्प एजेस दिखाई दे रहे हैं, तो मास्क को ओपन करेंगे यहाँ से और फेदर को इंक्रीज कर देंगे, जिससे कि शार्प एजेस खत्म हो जाएंगी। और अब हम इसको प्ले करके देखते हैं तो लेट्स सी, थोड़ी सी फेदर और इंक्रीज करना पड़ेगा। तो इसके लिए मैंने 317 के आसपास फेदर लिया है, लेकिन अभी हमें इसको टेक्स्ट के हिसाब से एनिमेट करना है। तो ये देखिए अभी तो एकदम तुरंत आ गया, बट हम चाहते हैं कि ये टेक्स्ट के हिसाब से एनिमेट हो और यहाँ पर विजिबल हो। तो यहाँ पर आएंगे हम, इसको सिलेक्ट कर लेते हैं और इसको पहले टेक्स्ट से मिला लेते हैं। तो हमारा टेक्स्ट ये है, तो टेक्स्ट के हिसाब से हमने इसको यहाँ पर रख लिया है। अब स्टार्टिंग में ले जाएंगे प्ले हेड को और मास्क के अंदर मास्क पाथ पे एक क्लिक करेंगे, स्टॉप वॉच पे की एक की फ्रेम ऐड कर देंगे और यहाँ से मैं इसकी ऑटो कर लेता हूँ और इसको हम थोड़ा सा कुछ फ्रेम्स आगे ले जाएंगे। अब स्टार्टिंग में अब जो हमारा रहेगा तो वो रहेगा, इसको हम सिलेक्ट कर लेते हैं, हम टूल सिलेक्ट कर लेंगे या सिलेक्शन टूल वी प्रेस करके, और इसको हम लेट्स से <clears throat> इसका जो मास्क पाथ है उसको हम यहाँ से दूर ले जाते हैं ताकि ये शो ना हो स्टार्टिंग में। और अब हम इसको प्ले करके देखते हैं, ओप्स, तो अनडू कर लेते हैं। इसको हम शायद पोजीशन के हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। तो अब यहाँ पर हम सिलेक्ट करेंगे ई फॉर पोजीशन और स्टार्टिंग की इसकी पोजीशन हम रख लेते हैं यहाँ पर, और इस की फ्रेम को थोड़ा सा आगे ले जाएंगे क्योंकि यहाँ पर हमें चाहिए, या फिर ओके अनडू। तो पोजीशन पे एक की फ्रेम को ऐड करेंगे और इसकी पोजीशन को हम ले जाएंगे समथिंग लाइक दिस, और फिर कुछ की फ्रेम आगे जाएंगे जैसे जहाँ पर ये नीचे खत्म हो रहा है, और इसको वापस ले आएंगे यहाँ पर समथिंग लाइक दिस, ताकि ऐसा लगे कि वहां से यहाँ पर आ रहा है। अच्छा, अभी देखिए कि ये हमारा टेक्स्ट से पहले आ गया, हमें नहीं चाहिए, तो थोड़ा सा इसको थोड़ा सा आगे ले जाते हैं और प्ले करके देखते हैं। ये देखिए अभी काफी अच्छा लग रहा है। बाकी हम पहले भी कर सकते हैं ताकि थोड़ा सा और अच्छा लगे, और इसको अगर बाद में करते हैं जहाँ से टेक्स्ट रिवील हो रहा है उसके बाद तो अच्छा नहीं लगेगा। ओके, स्टार्टिंग में ही ले लेते हैं इसको something like this. Okay, so काफी अच्छा लग रहा है अभी। अब इसको बंद कर लेते हैं। अब इस पे हम ऐड करेंगे फायर पार्टिकल्स। तो फायर पार्टिकल्स अपने आपको मिल जाएंगे, ये भी इनको हम ड्रॉप कर लेंगे यहाँ पर ऊपर, सबसे ऊपर, और इसको हम करेंगे 90 डिग्री रोटेट। तो आर प्रेस कर, करके कर सकते हैं। इसका भी ब्लेंड मोड चेंज कर देते हैं ऐड, जिससे कि ब्लैक बैकग्राउंड रिमूव हो जाएगी। और अब हम प्ले करके देखते हैं तो देखिए कुछ इस तरह से आएगा। अभी क्या है कि ये जो पार्टिकल्स हैं ऊपर से नीचे ड्रॉप हो रहे हैं, हम चाहते हैं कि नीचे से ऊपर आए, तो इसके लिए हम इसको राइट क्लिक करेंगे, यहाँ पे फ्लिप करेंगे, ट्रांसफॉर्म, यहाँ से फ्लिप इसको हॉरिजॉन्टल करेंगे। वैसे तो अगर ये वर्टिकल अगर हमारी होती तो हम फ्लिप वर्टिकल करते, लेकिन ये क्लिप हॉरिजॉन्टल है तो इसलिए हमें फ्लिप हॉरिजॉन्टल ही करना पड़ेगा। अब देखिए नीचे से ये ऊपर जाने शुरू हो गए, जो कि काफी अमेजिंग लग रहा है। अब इसके ऊपर ऐड करेंगे हम थंडर लाइटनिंग, तो इसको हम ड्रॉप कर लेते हैं यहाँ पर। तो ये हमारी थंडर लाइटनिंग, इसको भी 90 डिग्री पे कर लेंगे और इसके भी ब्लेंड मोड को चेंज कर देते हैं ऐड, और इसको भी हम ले आएंगे नीचे, स्केल डाउन कर लेते हैं थोड़ा सा। चलो इसको यहाँ पर भी रख सकते हैं और इसकी ओपेसिटी को कर देंगे कम, और इसको हम ऐड करेंगे जहां पर टेक्स्ट हमारे आ रहे हैं उससे थोड़ा सा पहले। यस, ठीक है, बस इतना ही हमें इसमें ऐड करना है। अलग-अलग सीन पे हम थोड़े अलग-अलग थंडर्स को अप्लाई करेंगे। इसके अंदर मैंने तीन थंडर लाइटनिंग को यूज किया है, so we can use that. तो फर्स्ट सीन हमारा कंप्लीट हो चुका है, आप देख सकते हैं, which looks just amazing. Okay, अच्छा, अब अपने सेकंड सीन के लिए हमें क्या करना है, जैसे कि ये यहाँ पर कंप्लीट हो गया है, अब इसके बाद हम ऐड करेंगे नेक्स्ट सीन। तो उसके लिए यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे अपनी फर्स्ट क्लिप को, मेक श्योर डार्क सॉलिड के नीचे हो, तो इसके लिए हम ये वाली लेते हैं क्लिप और इसको हम ड्रॉप कर लेंगे यहाँ पर, इसके ऊपर हो और इसको हम ले जाएंगे यहाँ पर, ड्रैग कर लेंगे यहाँ पर। ओके, तो ये देखिए कुछ ऐसी है, तो इसको स्केल कर लेते हैं और इसकी पोजीशन को एडजस्ट कर लेते हैं सेंटर में। और इसको अब हमें यहाँ पर इंट्रोड्यूस करना है, तो हम इसके अंदर एक ट्रांजिशन सा ऐड करेंगे। सो उसके लिए यहाँ पर पी प्रेस करेंगे और कुछ की फ्रेम आगे जाएंगे और यहाँ पर पोजीशन को ऐड कर देंगे, स्टार्टिंग में जाएंगे और इसकी पोजीशन को हम कहीं पे किसी भी साइड में कर सकते हैं। सो इसको पकड़ के लेट्स से इधर कर देते हैं और प्ले करके देखते हैं। ये देखिए कुछ ऐसे आगे एकदम से फास्ट। सो इसको हम दोनों को सिलेक्ट करके F9 प्रेस करेंगे, यहाँ पे ग्राफ्स एडिटर में आएंगे और इसके ग्राफ को कुछ ऐसे कर देंगे। तो ये हमारा आगे फास्ट एकदम से। आप चाहें तो इसको स्लो भी कर सकते हैं, जैसा भी आपको सही लगे। तो ये यहाँ पर आई थिंक मुझे सही लग रहा है। और ये आने के बाद जैसे ये आ गए यहाँ पर, अब यहाँ पर हमारे टेक्स्ट वगैरह नहीं शो होने चाहिए, तो हम यहाँ पर ऊपर जाएंगे, ये हमारे टेक्स्ट हैं और ये सारी चीज़ें हैं, तो इन सबको हम सिलेक्ट कर लेते हैं यहाँ तक के तीनों को, और ऑल्ट प्रेस करके हम यहाँ पर राइट ब्रैकेट को क्लिक करेंगे, तो जिससे ये कट हो जाएंगे। अच्छा, थोड़ा सा हमें वापस करना चाहिए था, ये यहाँ तक करने चाहिए थे, ऑल्ट एंड लेफ्ट ब्रैकेट। तो ये आ गया हमारा कुछ ऐसे। ओके, अब हम इन तीनों को डुप्लीकेट कर लेंगे यही टेक्स्ट को, तो हम प्रेस करेंगे कंट्रोल डी। अच्छा, ये वाले नीचे वाले की तो जरूरत नहीं है क्योंकि हमने इसमें स्टॉक फुटेज यूज कर ली है, तो इन दोनों को सिलेक्ट कर लेंगे एंड प्रेस करेंगे कंट्रोल डी कमांड डी, जिससे डुप्लीकेट हो जाएगा और इसको ऊपर ड्रैग कर लेंगे यहाँ पर। ओके, ताकि दोनों यहाँ पर आ जाएं। इनका हम कलर चेंज कर देंगे ऑरेंज, ताकि हमें पता रहे कि ये दूसरा टेक्स्ट है, और इसको ले आएंगे यहाँ पर। यहाँ पर लाने के बाद अभी जो हमारी ये वाली क्लिप थी उसके ऊपर भी हमें सेम कलर ग्रेडिंग वगैरह अप्लाई कर देनी है, सेम इफेक्ट अप्लाई करने हैं। So for that purpose we will select नीचे वाली क्लिप को और इफेक्ट्स कंट्रोल में जाएंगे और यहाँ से जितने भी इफेक्ट हमने इसमें अप्लाई किए थे उन सबको कंट्रोल दबा के सिलेक्ट कर लेंगे एंड कंट्रोल सी से कॉपी करके इस पे पेस्ट कर देंगे। और इस पे पेस्ट करते ही देखिए इसका भी इफेक्ट कुछ ऐसा ही अमेजिंग आ गया है, सिमिलर इसके अंदर लुक आ गई है। ओके, तो जो कि काफ़ी अच्छा है। विगल भी इसके अंदर ऐड हो गए हैं और सारी चीज़ें इसके अंदर ऐड हो गई हैं। अब हमें क्या करना है, यहाँ पर अब नेक्स्ट टेक्स्ट को लिखना है, तो जो भी टेक्स्ट है तो इसको टेक्स्ट लिख लेते हैं, हीरो बन रहा है ना। तो अब इसको देख लेते हैं, हीरो बंद, बंद नहीं है, बन, बन रहा है ना, ये आ गया हीरो बन रहा है ना। ठीक है, इसको हम फिट कर लेते हैं। तो जैसे यहाँ पर आपको अगर ये लग रहा है कि हमारा जो सब्जेक्ट है वो कट रहा है ऊपर से, तो इस क्लिप की पोजीशन को हम थोड़ा सा एडजस्ट कर लेते हैं। तो उसके लिए हम इसको सिलेक्ट करेंगे, यू प्रेस करेंगे और इसकी जो पोजीशन है, जैसे अभी तो इसके अंदर ये अप्लाई हो गए हैं, इसको थोड़ा सा नीचे कर लेते हैं। तो इसके लिए यहाँ पर आएंगे लास्ट की फ्रेम पे, अगर यहाँ से सही नहीं आ रहा है तो आपको इस एरो को स्मॉल एरो को सिलेक्ट करना है जिससे कि प्रीवियस की फ्रेम पे जाएगा एंड then इसको फॉरवर्ड वाले पे, इससे ये एग्जैक्ट लोकेशन पे आएगा। अदरवाइज क्या होता है, डुप्लीकेट की फ्रेम ऐड हो जाता है एक नया और, तो पोजीशन हमारी और एनिमेशन खराब हो जाती है। तो यहाँ पर आने के बाद इसकी वाई पोजीशन को सिलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ से हम करेंगे तो ये कटेगा यहाँ से, क्योंकि ये क्लिप आई थिंक ऐसी है। यस, तो अनफॉर्चुनेटली इसके साथ हमें ऐसे ही जाना पड़ेगा। ओके चलो ये भी ठीक चल रहा है, लग रहा है, और इसके अंदर ऑलरेडी जूम इन है। अच्छा, आपको लग रहा है कि थोड़ा सा ये कट रहा है कहीं से, तो आप इसकी स्केल को आप इंक्रीज कर सकते हैं। तो इसके स्केल को थोड़ा सा इंक्रीज कर लेता हूँ। ऑलराइट, सो टेक्स्ट, दूसरा टेक्स्ट ऐड हो गया। अब हम इसको स्टार्टिंग से देख लेते हैं। तो ये फर्स्ट आया सीन, ऐसे ही हमारा सेकंड आया। सेकंड में अब हमें ऐड कर देनी है नई thunder. So thunder lightning ऐसे इसके अंदर मैं ले लेता हूँ ये सेकंड वाली, और इसको हम ड्रॉप कर लेते हैं और इसको ले आते हैं हम यहाँ पर। अगेन इसको भी हम 90 डिग्री रोटेट कर लेंगे और इसके ब्लेंड मोड को चेंज कर देंगे ऐड से, और ये आ गया देखिए बूम। सो काफ़ी अमेजिंग लग रहा है। अब सिमिलर वे में आपको तीसरा सीन भी ऐड कर देना है और उसको भी ऐसे ही आपको सेम करना है। उसके अंदर जूम इन जो हमने स्टार्टिंग में ऐड किया था वही इफेक्ट उसके अंदर हम ऐड कर सकते हैं और ये सेम आपका व्यू बन जाएगा। तो मैं एक बार आपको फाइनली दिखा देता हूँ किस तरह का हमें रिजल्ट मिला है। अच्छा, तो ये बिल्कुल सिंपल और इजी बन गया है और आप इसको देख सकते हैं। इफेक्ट थोड़ा सा टाइम तो लगता है एक बार स्टार्टिंग में, बट आपको जैसे ही आ जाएगा तो आप इसको बहुत ही क्विकली कर सकते हो। अब प्रीमियर प्रो वाले कहेंगे कि भाई हम कैसे बनाएं, हमें तो कुछ आता नहीं After Effects में। देखिए After Effects मैं सजेस्ट करूँगा प्लीज़ सीख लो उसको। अगर आप को नहीं सीखना है अभी, अभी नहीं, and still you use it, तो उसके लिए मैं इसके लिए मॉगट प्रीसेट बना देता हूँ इसी क्लिप का। तो इसके अंदर दो सीन रहेंगे, ये वाला और ये वाला, और दोनों को जिसमें आप टेक्स्ट को चेंज कर सकते हो और अपनी क्लिप को ऐड कर सकते हो सिंपली ड्रैग एंड ड्रॉप करके। और उसका मैं छोटा सा प्राइस रखूंगा ताकि मुझे सपोर्ट मिल सके, मे बी फोर्टी नाइन रुपीज़ के आसपास, ठीक है। और अगर किसी के पास फोर्टी नाइन रुपीज़ नहीं है तो आप वो मुझे कांटेक्ट कर सकता है। और जैसा कि मैंने एक कम्युनिटी पोस्ट लिखी थी कि मैं डेढ़ महीने से काफ़ी ज़्यादा बीमार था ड्यू टू डेंगू, डेंगू हो गया था और अभी वीकनेस बहुत ज़्यादा है, ज़्यादा काम नहीं कर पा रहा हूँ, रिकवरी में काफ़ी टाइम लग गया, डेढ़ महीने से बेड रेस्ट पे हूँ, बस ऐसे ही बीच बीच में ठीक हो जाता था, फिर, फिर दोबारा हालत ख़राब हो जाती थी। तो इसी कर के लिए वीडियो भी काफ़ी लेट आ रहे हैं। तो ये भी एक हमारे सब्सक्राइबर हैं, उन्होंने रिक्वेस्ट किया था मुझे इंस्टाग्राम पे या फिर हमारे ग्रुप में, तो मैंने फाइनली ये बनाया है जैसे तैसे करके, थोड़ा थोड़ा रिकॉर्ड करके, कैसे कैसे करके ये पर फाइनली बन गया है।
ऑलराइट, तो अभी के टाइम राउंडेड रेक्टेंगल मास्क वाला इफेक्ट है, ये काफ़ी पॉपुलर है रील्स के अंदर। जो भी ये इस तरह की रील बना रहा है वो वायरल हो रही है। तो अभी हम इसी इफेक्ट को क्रिएट करेंगे इसी जिम वाली रील के अंदर। तो वैसे तो हमें स्टार्टिंग वाले में करना चाहिए था, बट बस बेसिकली हम यहाँ पे थर्ड में भी ऐड कर सकते हैं। तो उसके लिए हम पहले इसको थोड़ा सा एक्सटेंड कर लेते हैं, ठीक है। तो इसको मैंने थोड़ा एक्सटेंड कर लिया है। तो अभी हम क्या करेंगे, इसके अंदर हम नई क्लिप लेंगे। तो देख लेते हैं, तो ये वाली क्लिप ले लेता हूँ मैं और इसको ड्रॉप कर लेता हूँ यहाँ पर। यहाँ पर ड्रॉप कर लेंगे और ये आगे हमारी जैसे ये वाला हो गया था तो अब ये वाली आ जाएगी, ठीक है। सो एट सेकेंड पे ये वाली आ जाएगी और ये रहेगी कुछ ऐसे, ठीक है। सो इसके अंदर अब हमें क्रिएट करना है वो वाला इफेक्ट। तो सबसे पहले तो हम इस पे कलर ग्रेडिंग अप्लाई कर लेते हैं। तो उसके लिए हमको जाना होगा अपनी प्रीवियस क्लिप पे, इसके इफेक्ट्स कंट्रोल पैनल में जाएंगे और इसकी विगल और ट्रांसफॉर्मेशन, इन तीनों को हम कॉपी कर लेते हैं, ठीक है। अब इसको यहाँ पे इस क्लिप को सिलेक्ट करके लेफ्ट वाले पे और कंट्रोल we से पेस्ट कर देंगे। अब हम इसको देखते हैं तो ये हमारा कुछ रिजल्ट इस तरह का मिलेगा। ये अभी क्योंकि इसकी हमने स्केलिंग को जो वैल्यू थी वो अंडर रखा था तो इसमें ब्लैक बार आपको शो हो रहे होंगे। तो इसको हम थोड़ा सा अवॉइड करने के लिए इसकी स्केल की वैल्यू को थोड़ा सा इंक्रीज कर देते हैं, समथिंग लाइक दिस, ओके, 104 या 105 आप जहां पर भी आपको ब्लैक बार्स ना मिले वो आप कर सकते हैं। ऑलराइट, तो बाकी वैसे इसमें इतनी जरूरत नहीं थी, बट स्टिल शोन यू। अच्छा, तो अभी इसमें हम वो राउंडेड रेक्टेंगल मास्क इफेक्ट को क्रिएट करेंगे। तो उसके लिए हम सबसे पहले आ जाते हैं ऊपर यहाँ पर और यहाँ से राउंडेड रेक्टेंगल टूल को हम ले लेंगे एंड मेक श्योर यहाँ पर कुछ भी सिलेक्ट ना हो, ओके। और फिर ये हम यहाँ पर ड्रॉ कर देंगे समथिंग लाइक दिस। अभी इसके अंदर ऊपर आएंगे एंड फिल डजेंट मैटर, कोई भी कलर आप इसके अंदर ले सकते हैं। स्ट्रोक पे हम क्लिक करेंगे एंड यहाँ से नन सेलेक्ट करेंगे। We don't want the stroke, तो स्ट्रोक हमें नहीं चाहिए इसलिए हम इसको नन कर देंगे एंड ओके कर देंगे। अभी हम सिलेक्ट करेंगे सिलेक्शन टूल, ई प्रेस करेंगे एंड इसके अंदर हम भी देखेंगे जो राउंडेड कॉर्नर्स हैं वेरी स्मॉल, जो कि बहुत कम है, देम टू लिटिल बिट लिटिल, वो हम चाहते हैं कि थोड़ी सी ज्यादा हो। सो हम रेक्टेंगल के अंदर जाएंगे, यहाँ पर रेक्टेंगल पाथ में जाएंगे एंड यहाँ पर देखिए राउंडनेस का आपको ऑप्शन मिल जाएगा, या फिर आप सडनली सिंपली यहाँ पर भी सर्च कर सकते हैं राउंड राउंडनेस, यहाँ पे सर्च करेंगे तो ये भी वहां से भी ओपन हो जाएगा, ठीक है। तो इसको हम थोड़ा सा इंक्रीज कर लेते हैं, लेट्स से 44, और थोड़ा ज्यादा इंक्रीज करना पड़ेगा, ओके 137 आई थिंक। जैसी भी शेप आपको सही लगे आप उस हिसाब से जा सकते हैं। आई थिंक लेट्स थोड़ा सा कम कर देता हूँ, राइट, ये वाला आई थिंक बेटर लग रहा है, ओके। अब इसको हम सेंट्रली अलाइन कर लेंगे। सो यहाँ पे आएंगे align centre and align vertically, तो दोनों अब ये हमारा पर्टिकुलर सेंटर के अंदर आ चुका है। अब ये शेप लेयर है, we are going to close this one and this one, and we are going to rename it as a mask. So we'll press enter and then type mask. So इसका नाम हमने मास्क रख दिया ताकि हम इजीली इसको आइडेंटिफाई कर सकें। अब अब इसको अप्लाई करेंगे अपनी क्लिप पे।
सो ये हमारी क्लिप है जो कि है यहाँ पर थंडर। अरे कहाँ गई हमारी क्लिप, शो तो हो रही है। अच्छा, ये इसलिए शो नहीं हो रही क्योंकि ये हमने राउंडनेस यहाँ पर सर्च किया हो, तो ये इसलिए वो शो कर देता है और बाकी को हाइड कर देता है। ओके, तो ये हमारी क्लिप होगी लेफ्ट वाली एंड ये हमारा मास्क हो गया इसके ऊपर ही जस्ट। तो सिंपली आपको ट्रैक मैट में आना है और यहाँ से हम सिलेक्ट कर लेंगे अपने मास्क को, ठीक है। अगर आप पुराना वर्जन यूज कर रहे हैं After Effects का, then it has to be on the top of your clip, यानी कि क्लिप के ऊपर होना चाहिए। लेकिन अगर आप लेटेस्ट वर्जन कर रहे हैं तो आप इस क्लिप को कहीं पे भी या मास्क को कहीं पे भी कर सकते हैं एंड ये स्टिल मास्क करेगा। तो अभी देख सकते हैं यहाँ पर इसने मास्क तो कर दिया, लेकिन इसके नीचे आ रही है हमारी पुरानी क्लिप्स। तो पुरानी जो नीचे वाली क्लिप्स हैं उनको हम सबको सिलेक्ट कर लेते हैं क्योंकि वो हमें नहीं चाहिए यहाँ तक। यहाँ पे हमें चाहिए प्योर ब्लैक, तो हम इसको अच्छा इनको सिलेक्ट कर लेते हैं, ये बड़ी वाली लेयर जितनी भी है हमारी। एंड इसको यहाँ से ट्रिम करने के लिए विल प्रेस ऑल्ट और ऑप्शन और फिर राइट ब्रैकेट की हम प्रेस करेंगे तो ये कट हो जाएंगे यहाँ से। अब देखेंगे तो ये हमारा ब्लैक यहाँ पर इफेक्ट आ गया है, देख सकते हैं हम। अभी हम इसको क्लिप को एडजस्ट करेंगे और इसको भाई साहब को थोड़ा नीचे लाएंगे। तो यहाँ से पोजीशन पे जाके अगर नया वर्जन आपके पास तो पोजीशन सारे जो भी सारी प्रॉपर्टीज हैं वो आपको यहीं पे शो हो जाएंगी, तो इजीली आप इससे एडजस्ट कर सकते हो ऊपर नीचे जहां पर भी आपको करना है। But if you have the old version, यहाँ पर आपको आना है, सिंपली प्रेस करना है P, that would reveal the position, और या फिर आप सिंपली माउस से पकड़ के भी सिलेक्ट कर सकते हैं ताकि ये आपका शो हो यहाँ पर, ठीक है। तो हम इसको ले लेते हैं यहाँ पर एंड इसकी स्केलिंग को अगर हम करके कम करके देखते हैं तो लेट्स सी, और इसको यहाँ पर एडजस्ट कर लेते हैं समथिंग लाइक दिस। और अब प्ले करके देखते हैं तो ये कुछ इस तरह से हमारा शो होगा, ठीक है। अभी इसके ऊपर विगल इफेक्ट वर्क नहीं कर रहा है बिकॉज अभी ये मास्क से, क्योंकि ये मास्क से कंट्रोल है। तो अभी इसको हम क्या कर सकते हैं, ये जो हमारा विगल इफेक्ट था हम इसको यहाँ सेलेक्ट कर लेंगे और ट्रांसफॉर्म को दोनों को सिलेक्ट करके कंट्रोल एक्स करेंगे तो यहाँ से हट जाएगा और इसको हम मास्क पे अप्लाई कर देते हैं। तो मास्क हमने सिलेक्ट कर लिया एंड कंट्रोल वी से हम पेस्ट कर देते हैं। अब देखते हैं क्या ये विगल करेगा। यस, ये विगल कर रहा है, ठीक है। अगर कम लग रहा है आपको, थोड़ा सा कम विगल कर रहा है, we can increase this amount to let's say यहाँ पर है 20, सो लेट्स मेक इट 40 एंड 40 पे आने के बाद देखते हैं, यस अब थोड़ा सा ज़्यादा विगल कर रहा है, ठीक है। तो ये काफ़ी अच्छा लग रहा है। अभी इसके अंदर हमें बाकी की चीज़ें करनी है, जैसे कि इसके अंदर जो हमारी डार्क सॉलिड है इसको हम इंक्रीज कर लेते हैं, ठीक है। तो ये जो डार्क सॉलिड से हमने बनाया था इसका फ्लिकर इफेक्ट, तो इसको दोनों को हम लेके आएंगे इसके नीचे। तो इन दोनों लेयर्स को सिलेक्ट कर लेंगे। अब देखिए पुराना नया वर्जन है तो मास्क को मैं सपोज करिए यहीं छोड़ देता हूँ और इसको स्टिल ला के इस डार्क ग्रे सॉलिड से नीचे रख देता हूँ। ओके, तो अब देखते हैं इसको यहाँ पे, अगर यहाँ पे आके देखते हैं तो देखिए फ्लिकर इफेक्ट हो गया एंड मास्क जो है वो स्टिल अप्लाई हुआ है। लेकिन आपके पास अगर पुराना वर्जन है तो आपको इस मास्क को भी इसके ऊपर ही रखना पड़ेगा। सो, अभी ये हो गया है। इसके पीछे हम कुछ थोड़ा सा टेक्सचर वगैरह डाल सकते हैं। सो, इसके अंदर हम नॉइज टेक्सचर को मैं ऐड कर देता हूँ। इस टेक्सचर कर लेते हैं और <coughs> टेक्स्ट को ऐड करेंगे।
तो सबसे पहले टेक्स्ट को ऐड कर लेते हैं। तो टेक्स्ट ऐड करने के लिए हम ये वाला जो टेक्स्ट था हमने प्रीवियसली क्रिएट किया था, इसी को डुप्लीकेट कर लेते हैं बाय प्रेसिंग कंट्रोल डी या फिर कमांड डी, और इसको हम ले आएंगे ऊपर क्योंकि हमें चाहिए यहाँ पर, और इसकी पोजीशन को हम रख लेते हैं यहाँ पर। अब देखते हैं ये कहाँ पर शो हो रहा है, यहाँ पर शो हो रहा है। तो अभी इसकी पोजीशन को हम लेके सिलेक्ट करके यहाँ पर रख लेते हैं और यहाँ पर डबल क्लिक करेंगे। एक बार ये जो टेक्स्ट है यहाँ पर है तो अपना टेक्स्ट लिख लेते हैं। तो टेक्स्ट की डुप्लीकेट कॉपी करेंगे, एक में तो ये आ गया तो एंड डुप्लीकेट करेंगे और इसको लाएंगे यहाँ पर और इसकी पोजीशन को कर लेंगे यहाँ से। डबल क्लिक करके पहले लिख लेते हैं और इसको ले आते हैं नीचे, तो ये कुछ ऐसा लगेगा। और इसको नीचे वाले को इंक्रीज कर देंगे, इसकी लेंथ को भी यहाँ तक, या फिर इसको कम कर लेते हैं, दोनों की लेंथ को कर लेते हैं हम कम यहाँ पर, ये जब तक कंप्लीट ना हो। अच्छा, और इसको थोड़ा सा फास्ट करने के लिए हम इसके की फ्रेम्स को भी एडजस्ट कर सकते हैं थोड़ा जल्दी, ताकि ये जल्दी कंप्लीट हो जाए। और इस वाले का भी यहाँ पे कर लेते हैं, अप्लाई करके देखते हैं। ठीक है, ये वाला हो गया। और इसके साथ हम जो सेकंड वाला टेक्स्ट है उसके फॉन्ट को हम अलग चेंज कर सकते हैं, तो उसमें वेरिएशंस होंगी तो अच्छा लगेगा। तो यहाँ से हम आएंगे और यहाँ से ले लेते हैं कोई फॉन्ट, लेट्स से लाइक ये रेसिंग वन, आप कोई भी ले सकते हैं कुछ इस तरह का। एंड मेक श्योर हम इसमें ऑल कैप्स को डिसेबल कर दें। ठीक है, यहाँ से डिसेबल हो जाएगा ऑल कैप्स, उसके बाद ये स्मॉल में आएगा। ठीक है, तो अगर ये इस तरह की फॉन्ट वेरिएशन रखेंगे तो अमेजिंग लगता है। अच्छा, भाई का हम इसमें बी कैपिटल कर देते हैं, let's make it big. Okay, and यहाँ पे देख लेते हैं, यहाँ पे आ गया। अब एक और टेक्स्ट हम इसमें ऐड करेंगे नीचे, भाई के बाद एक और ऐड कर देते हैं, ये हो गया। एंड इसको हम डुप्लीकेट कर लेते हैं, दोनों को control D command D press करेंगे और फेस को ड्रैग करके ऊपर कर लेंगे ताकि ये दोनों सेपरेट हो जाएं। और यहाँ से सिलेक्शन टूल सिलेक्ट करके, उप्स, इन दोनों को सिलेक्ट करके हम ले आएंगे नीचे। और ये क्यों हो क्यों नहीं रहा, ओके ठीक है, ये सिलेक्ट करने में सीधा ही हो रहा है। अच्छा चलो पोजीशन को ले आएंगे हम इसके नीचे और इसको सिलेक्ट करेंगे एंड यहाँ पर इनका चेंज कर देंगे टेक्स्ट, तू है और यहाँ पर हीरो। ठीक है, इनके हम साइज़ को थोड़ा सा चेंज कर सकते हैं, थोड़ी और अच्छी वेरिएशन लगेगी। तो हीरो के साइज़ को हम थोड़ा इंक्रीज कर देते हैं यहाँ से, फॉन्ट साइज़ को एंड इसकी पोजीशन को ले आते हैं। एंड ऐसे भाई तू इसके वाले को भी कर देते हैं क्योंकि इसमें हमने दूसरी फॉन्ट वेरिएशन की है, तो इसका थोड़ा सा इसको हम बड़ा भी कर सकते हैं एंड इसको थोड़ा सा और नीचे ला सकते हैं। अभी ये दोनों टेक्स्ट इकट्ठे आ रहे हैं तो इन दोनों को सिलेक्ट करके इनको ड्रैग करेंगे इसके बाद, ताकि ये इसके बाद आए। अप्लाई करके देखते हैं। अच्छा, तू तो हमने ऊपर ही लिख दिया था, ऊपर वाले से हटा देते हैं। ओके, यहाँ पर ले लिया हमने और तो को हम इसको इसकी पोजीशन को कर देते हैं थोड़ा सा इधर, तो ये कुछ ऐसे आएगा। तो भाई तू है हीरो, ठीक है, ये हो गया हमारा ऐसे। और इसके पीछे हम नॉइज वगैरह को ऐड कर देते हैं, तो अभी देख लेते हैं। अच्छा, ये यहाँ पर डबल क्यू दिख रहा है मुझे, तो स्टार्टिंग से देखते हैं।
यहाँ पर टेक्स्ट कहाँ गया? ये नीचे वाला जो टेक्स्ट है ये यहाँ पर एंड होना चाहिए था, ये एंड नहीं हुआ तो इसीलिए डबल दिख रहा है। ये आ गया यहाँ पर। अब हम इसको देखते हैं, इसको भी अच्छा सेकंड वाले को भी कर देना कम। अच्छा इसके अंदर हम एक चीज़ और कर सकते हैं, ये जो हमारा सेकंड टेक्स्ट है जिसमें हमने फॉन्ट चेंज किया है, इसके कलर को भी हम चेंज कर सकते हैं। सो लेट्स से यहाँ से हम ले लेते हैं रेड। ओके, ये वाला रेड ले लेते हैं और इसको हम कर लेते हैं कॉपी एंड सेम हम अप्लाई कर देते हैं इस पे, भाई पे। तो यहाँ पर भाई वाला टेक्स्ट है ये वाला, and make that as the same red. So इसको भी हम सेम रेड के अंदर कर देंगे। तो अभी देखिए काफ़ी अमेजिंग यहाँ पर हमें लग रहा है। ओके, तो अब इसके पीछे हम बैकग्राउंड कुछ ऐड करेंगे और इसका ट्रांजिशन हम ऐड करेंगे, ठीक है। तो ये हमारी क्लिप है दिस वन। तो पार्टिकल्स को हम थोड़ा इंक्रीज करते हैं ताकि यहाँ भी कवर आ जाए थोड़ा सा, ठीक है। यहाँ से भी अच्छा लग रहा है, हम इसमें जरूरत नहीं है कि हमें अलग से कुछ और ऐड करें, यही पार्टिकल्स हमारे काफ़ी अमेजिंग लग रहे हैं। अच्छा, अभी हम इसका यहाँ पर सीखते हैं कि ट्रांजिशन कैसे ऐड करेंगे। ऑलराइट, सो अभी ट्रांजिशन बनाने के लिए हम यूज करेंगे इंक रिवील इफेक्ट। सो उसके लिए हम ये इंक रिवील वाली फुटेज को हम ड्रैग करके यहाँ पर ड्रॉप कर लेंगे और इसको हम ले आएंगे यहाँ पर। तो हमारे देखिए ये वाली क्लिप है और इसके बाद यहाँ से ट्रांजिशन हो रहा है, तो यहाँ पर देखिए ये हो रहा है यहाँ पर, ठीक है। तो इन दोनों के बीच में हम इसको रख लेंगे समथिंग लाइक दिस और इसको हम कर देंगे रोटेट 90 डिग्री। तो यहाँ से इसकी रोटेशन 90 डिग्री कर देंगे। ओप्स, इसकी करनी है हमें 90 डिग्री, इसकी रोटेशन को 90 डिग्री कर देंगे और इसको राइट क्लिक करके स्केल टू फ्रेम साइज कर सकते हैं। सो ट्रांसफॉर्म और फिट टू कॉम कर देते हैं। ओके, फिट टू कॉम हो गया और अब इसको हम प्ले करके देखते हैं तो ये कुछ ऐसा हमें यहाँ पर दिखाई देगा। ओके, सो इसको अब ये वाला जो इंक रिवील है हम इस पे अप्लाई करेंगे अपनी इस फुटेज पे। तो इससे पहले हमारी ये वाली है फुटेज, ठीक है, ये, ये है हमारी अल्ट्रामैन जंपिंग, ठीक है। तो इसके ऊपर हम मैट अप्लाई करेंगे, यहाँ से सिलेक्ट कर लेंगे इंक रिवील। ओके, तो देखिए स्टार्टिंग में कुछ भी नहीं हो रहा है और जैसे ये क्लिप आएगी अभी भी इसके अंदर देखिए कुछ नहीं हो रहा, क्योंकि ये इसको हमें इन्वर्ट करना पड़ेगा। तो यहाँ पर क्लिक करेंगे और लूमा मैट सिलेक्ट हो गया। अब देखते हैं, ओ, अभी भी कुछ नहीं हो रहा है। तो यहाँ पर हम इसको एक बार और क्लिक करेंगे और ये अल्फा इन्वर्टेड हो गया। और यहाँ पर चेक करेंगे क्लिक टू इन्वर्ट मैट और उसके बाद यहाँ से फिर क्लिक करेंगे, ये अब भी नहीं आ रहा है। और इसको हम ले आएंगे अपनी ये वाली क्लिप के ऊपर। तो ये वाली जो है हमारी ये रिवील होनी चाहिए उसके साथ। तो इसको हम ले आते हैं लेट्स से इसके ऊपर जहाँ से ये शुरू हो रही है हमारी। तो इस क्लिप को ये वाली है हमारी मास्क और ये होगी हमारी लिफ्ट वाली। तो इसको थोड़ा सा हम ले आएंगे इधर। ओके, और ये जो हमारा मास्क है ये वाला, इसको भी हम ले आएंगे यहाँ पर। हम वैसे इन दोनों को प्री कॉम्प भी कर सकते हैं, तो कर लेते हैं एक बार दोनों को हम प्री कॉम्प कर लेते हैं। ओप्स, सिर्फ एक तो इसको लिफ्ट वाले को और इस मास्क को राइट क्लिक करेंगे एंड हम सिलेक्ट करेंगे pre compose and make sure all attributes to new composition और इसको हम कर देंगे राउंडेड रेक्टेंगल। ओके, तो ये हमारा आगे है। देखिए अब इसके ऊपर हम लाएंगे ये वाला। तो अभी ये स्टार्ट हो रही है हमारी यहाँ से, इसको यहाँ पर ले आते हैं।
तो ये देखिए कुछ फ्रेम हमें पहले लानी है ताकि हमारे पहले सीन पे आ जाए और उसके बाद ये रिवील हो, ठीक है। ये आ गई यहाँ पर और इसके जस्ट ऊपर ही हमने ये वाली ऐड कर दी और इसको हम इंक रिवील वाले को ले आएंगे थोड़ा सा पीछे, इसके साथ ही जाकि यहाँ पर ये हो उसी के साथ ये रिवील हो जाए। और यहाँ पर इसको सिलेक्ट करेंगे अपनी राउंडेड रेक्टेंगल को एंड इसका ट्रैक मैट हम कर देंगे ink reveal, ink reveal and आप प्ले करके देखते हैं तो देखिए कुछ ऐसे हमारा शो हो रहा है। ओके, इंक रिवील इसमें वर्क नहीं कर रहा है, इसको इन्वर्ट करके देखते हैं। हाँ यस, इसको इन्वर्ट करके देखेंगे तो देखिए ये कुछ इस तरह से आ गया है। ये देखिए फाइनली हमारा इफेक्ट क्रिएट हो गया है, ओके, जो कि काफ़ी अमेजिंग लग रहा है। अच्छा, अब इसके अंदर एक इशू ये आ गया है कि ये जो हमारा था यहाँ पर रिवील तो हो गया, लेकिन उसके बाद हमारी फुटेज अब ये हमारी गायब हो गई, क्योंकि इसका जो ट्रैक मैट था वो यहीं तक था एंड ट्रैक मैट की जो लेंथ है वो यहीं तक है। तो अब हम क्या कर सकते हैं इसके लिए, हम इसको यहाँ, जैसे यहाँ पे रिवील हो गया है फाइनली, जैसे यहाँ फाइनल रिवील हो गया है हमारा, तो इसको यहाँ से कट कर देते हैं। तो ये वाली हमारी राउंडेड रेक्टेंगल है, इसको यहाँ से स्प्लिट कर देंगे। तो कंट्रोल शिफ्ट डी करेंगे तो ये स्प्लिट, स्प्लिट हो गया है और इस वाली को ऊपर वाली को सिलेक्ट करेंगे और इसका अब ट्रैक मैट हम रिमूव कर देंगे तो नो मैट आ जाएगा, ठीक है। तो अब हम प्ले करके देखते हैं तो देखिए ये रिवील हुई एंड then उसके बाद ये नॉर्मल आएगी। नॉर्मल क्यों नहीं आ रही है तो देखते हैं। अच्छा क्या इशू है ये, नो मैट की जगह है, नो मैट पे तो रिवील होनी चाहिए ना ये, why is not revealing. Okay, अच्छा ये अगर ये रिवील नहीं हो रही है तो मेक श्योर आप यहाँ पर सिलेक्ट करें, ये होता है कोलैप्स ऑल ट्रांसफॉर्मेशन वेक्टर कॉन, इस पे हम जैसे ही क्लिक करेंगे तो ये I don't know but why ये हमारी शो होनी शुरू हो जाएगी। ओके, क्योंकि I think ये इसको एज ए शेप ट्रीट कर रहा है। ओके, तो ये आ गया। तो यहाँ पर जैसे कि ये टेक्स्ट आ रहे हैं तो यहाँ पर भी आप ये जो हमारा फायर इफेक्ट था उसको हम ऐड कर सकते हैं। तो ये वाला अल्ट्रा, इसको हम डुप्लीकेट करेंगे तो ये डुप्लीकेट हो गया और इसको हम ले आते हैं यहाँ पर, ठीक है। तो तू भाई है हीरो, तो उसके जगह पे हम ये यहाँ से हमारा टेक्स्ट शुरू हो रहा है तो इसको हम यहाँ पर प्लेस कर देते हैं। एंड if you play it, अच्छा ये हमें थोड़ा टेक्स्ट यहाँ पर शुरू होना, यस, इसको रिवील होने दो और उसके बाद ये टेक्स्ट की पोजीशन पे जाएगा तो इसको हम सिलेक्ट कर लेंगे और यहाँ से ले आएंगे यहाँ पर। उप्स, तो इसको हमें पूरे को ही सिलेक्ट करके ऊपर ले जाना पड़ेगा। अरे ये क्यों इसमें ये हो रहा है पोजीशन, ओके अच्छा ये पोजीशन हो रहा है ना इसके अंदर, तो हम इसको कर देंगे प्री कॉम्प। तो इसको भी राइट क्लिक करके हम कर देते हैं प्री कॉम्प एंड इसको हम कर देते हैं एनर्जी एंड यहाँ पर move all attributes into new composition और ओके, और ये यहाँ पे कर देते हैं ओके। तो अब हम इसको मूव कर सकते हैं इजीली ऊपर भी। तो ये हमारी है, इसको पकड़ेंगे एंड इसको हम ले आएंगे यहाँ पर, ओके। और इसकी जो ब्लेंडिंग मोड है उसको भी हम चाहे चेंज कर देंगे ऐड से, ताकि ये ब्लैक इसके ऊपर ना दिखाई दे, ठीक है। तो ये देखिए ये यहाँ पर थोड़ा सा इसको पहले ले आते हैं, आगे से थोड़ा सा ट्रिम कर लेते हैं, अच्छा, और ये आ गया यहाँ पर, और इसको यहाँ से एंड से भी ट्रिम कर लेंगे। अब इसकी एक और डुप्लीकेट कॉपी बना लेंगे, कंट्रोल डी कमांड डी, और इसको हम ले आएंगे हमारा जो सेकंड वाला टेक्स्ट है, तो भाई तू हीरो है, तो वहाँ पर हम इसको ले आते हैं, और ये है नीचे, तो इसकी पोजीशन को अगेन हम इसको पकड़ेंगे एंड यहाँ पर इस टेक्स्ट के पास ले आएंगे। तो ये आ गया हमारा यहाँ पर, एंड इसकी लेंथ को सॉरी एडजस्ट कर देते हैं इसके बराबर, ओके। तो ये काफ़ी अब हमारा अच्छा लग रहा है, अमेजिंग लग रहा है। तो एक बार फाइनल इसकी आउटपुट देख लेते हैं हम। तो ये हमारा फाइनल रिजल्ट बन चुका है। एक बार मैं इसको रेंडर कर लूँ फिर आपको दिखाता हूँ। तो देख सकते हैं this is the final look. और ऐसे ही करके आप और भी सीन ऐड कर सकते हैं और जैसा चाहें आप वैसा अमेजिंग इफेक्ट क्रिएट कर सकते हैं। अब हम इस प्रोजेक्ट को एक टेम्पलेट में कन्वर्ट करेंगे, चीज़ों को ऑर्गेनाइज करेंगे ताकि कोई भी इसको इजीली यूज कर सके एंड अपनी नई रील एडिट कर सके।
सबसे पहले जो आपको स्टेप करना है उस वो है इसकी आपको एक कॉपी सेव करनी है in case we mess up, so हमारे पास बैकअप होगा। तो हम जाएंगे फाइल में and save as a copy, और इसकी जो भी है लोकेशन उसको हम चूज कर लेते हैं। तो ये हमारी कॉपी सेव हो गई है। Now the second step is कि इसको हम ऑर्गेनाइज करेंगे, जो भी फुटेज है तो इमेज को इमेज करेंगे में रखेंगे, सीक्वेंस को रखेंगे, कॉम्प्स में कॉम्प में रखेंगे। तो मैनुअल वे तो ये है कि हम यहाँ पर क्लिक करेंगे क्रिएट अ न्यू फोल्डर और यहाँ पर नाम रख देंगे लेट्स से इमेजेस या फिर एसेट्स, ठीक है। तो ऐसे करके हम इसको मैनुअली कर सकते हैं, बट उसमें काफ़ी टाइम लगेगा। एक एक फोल्डर के बाद हमें एक एक चूज करनी पड़ेगी ये क्या है और उसमें ड्रैग करके ड्रॉप करनी पड़ेगी। या फिर द सेकेंड वे है हम यूज़ कर सकते हैं एक अमेजिंग स्क्रिप्ट जिसका नाम है डीक्लटर। तो ये वाली है डीक्लटर, इसको हम सिंपली क्लिक करेंगे डीक्लटर या फिर माई फोल्डर स्ट्रक्चर। इसके अंदर एक प्रीसेट आता है जो इनबिल्ट होता है। तो अगर हम इस पे क्लिक करेंगे माई फोल्डर स्ट्रक्चर, तो जैसे ही मैंने इस पे क्लिक किया और वापस मैं जाता हूँ अपने प्रोजेक्ट के अंदर, तो देखिए सब कुछ ऑर्गेनाइज हो गया। इसके अंदर हमारे सॉलिड्स आ गए हैं जस्ट वन क्लिक के अंदर। तो सारे सॉलिड और लेयर आ गई। यहाँ पर हमारी सारी कॉम्प्स आ गई, जो भी कॉम्प्स हैं कॉम्प्स हैं, ये प्री कॉम्प्स आ गई हैं, इसके अंदर ऑडियो आ गई है एंड ऑडियो कोई है नहीं तो फुटेज है और इमेजेस हैं। जो भी हमने इमेजेस इसके अंदर यूज़ की हैं, इसके अंदर कोई इमेज यूज़ नहीं है तो कोई बात नहीं, ठीक है। तो अब हम इसको ऑर्गेनाइज करते हैं, लेट्स डू इट।
तो अब आ जाते हैं हम टाइमलाइन पे। तो सबसे पहले है हमारा ये वाली क्लिप, ठीक है। तो ये वाली क्लिप है, तो इसको थोड़ा सा देख लेते हैं। तो ये है हमारी वीडियो क्लिप, तो इसमें हम ये सबसे पहले वाली है, ठीक है। तो इसको हम प्रीकॉम करेंगे, तो कंट्रोल शिफ्ट सी और इसका नाम रख देंगे all attributes into a new composition. ये जो काम था वो हमें पहले करना था, कोई बात नहीं, हम इसको बाद में भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम लिख देंगे फुटेज प्लेस होल्डर वन, ओके। इन सबको सिलेक्ट कर लेते हैं, कॉपी एंड ओके। तो ये जो है हमारी एक नई प्री कॉम्प बन गई है, आप देख सकते हैं। और इसको हम प्ले करेंगे तो ये देखिए कुछ ये ऐसे आएगी। तो इसके अंदर क्या था कि जो हमने एनिमेशंस वगैरह की थी इसके अंदर, अगर इसको मैं ओपन करके दिखाऊं तो इसके ऊपर जो भी हमने एनिमेशन वगैरह की है, आप देख सकते हैं इसके स्केलिंग वगैरह पे जो की फ्रेम हमने ऐड किए थे वो हमें ऐड करने थे उसके ऊपर, ओके, जिससे कि हमारा ये जो है इसको हम इजीली रिप्लेस कर सकते हैं। बट स्टिल यहाँ पर भी हम इसको रिप्लेस कर सकते हैं, जैसे किसी को रिप्लेस करनी है यहाँ पर अपनी कोई डिफरेंट क्लिप, तो यहाँ पर सिंपली आपको अपनी जो भी फुटेज है, लाइक ये वाली सपोज करिए, या ये वाली, अच्छा ये वाली लेते हैं एंड इसको सिंपली सिलेक्ट करके रखना है, होल्ड प्रेस करना है एंड ड्रैग करके यहाँ पर सिंपली ड्रॉप कर देंगे। तो ऐसा करते ही देखिए इसके अंदर भी वो सेम इफेक्ट आ गया है, ठीक है। इसकी पोजीशन को आप एडजस्ट कर सकते हैं थोड़ा बहुत इधर उधर। तो देखिए ये बिल्कुल सेम इसके अंदर इफेक्ट आ गया है। अब हम वापस अगर जाएंगे अपने प्रोजेक्ट के अंदर, जो ये है हमारा कॉम्प वन, तो इसके अंदर आप देख सकते हैं अब इसकी बजाय ये वाली हमारी फुटेज आ गई है। तो ये होता है सिंपल प्लेस होल्डर। तो लेकिन अभी इसको थोड़ा सा हम फिक्स करते हैं, जैसे कि हम नहीं चाहते कि सपोज करिए किसी को नहीं समझ में आए कि इसको हम कैसे रिप्लेस करना है इससे या हमारी दूसरी फुटेज से, तो मैं इसको अनडू कर लेता हूँ। और यहाँ पर हम क्या करेंगे, हम यू प्रेस करेंगे और इसके स्केल्स के जो भी वो हैं की फ्रेम्स वगैरह जो भी हमने एनिमेशन की है उनको हम कॉपी कर लेते हैं यहाँ से। तो उसके लिए कंट्रोल सी दबाना पड़ेगा, ठीक है। और इसको हम स्टार्टिंग में जाके यहाँ पर स्टॉप वॉच पे क्लिक करेंगे, जिससे कि सारे एनिमेशंस वगैरह खत्म हो जाएंगे, ठीक है। अब हमें क्या करना है, अब आ जाना है वापस मेन कॉप में, कि इसका नाम चेंज कर लेते हैं क्योंकि इसे हम आइडेंटिफाई नहीं कर पाएंगे। तो अपने कॉम्प वाले फोल्डर में जाएंगे, तो ये कॉम्प वन है, इसको हम एंटर दबा के चेंज कर देते हैं रेंडर दिस, ओके। इसका नाम रख लेते हैं, ज़्यादातर टेम्पलेट्स के अंदर यही होता है, ताकि जो भी आपके टेम्पलेट को बाय करेगा या यूज करेगा तो उसके कौन से वाले को आपको एक्सपोर्ट करना है, ठीक है। ये हमने यहाँ से की फ्रेम स्केल किए थे और ये प्लेस होल्डर हमारा वन है, इसमें आएंगे स्टार्टिंग में और यहाँ पर एस प्रेस करेंगे, एस प्रेस करके यहाँ पर हम वो की फ्रेम्स को पेस्ट कर देंगे। तो ये वाले हमारे यहाँ पर हो गए।
अब हम इसको प्ले करके देखते हैं तो देखिए, तो अभी देख सकते हैं जैसे कि इसके अंदर ये आ गया जूम, ठीक है, लेकिन उतना जूम हमें नहीं चाहिए था। तो हम वापस जाते हैं इसके अंदर और यहाँ पर देखते हैं कि ये हमारी फुटेज कहाँ पर लगी हुई है। तो ये देखिए 500 पे रह गई, ये प्रॉब्लम हुई है। तो इसकी जो स्केल की जो पैरामीटर्स हैं उनको रीसेट कर देते हैं। तो एस दबाएंगे तो स्केल की प्रॉपर्टीज़ यहाँ पर आ जाएंगी और यहाँ से हम इसके स्केल को वापस कर देंगे 100, ठीक है। इसको हमने वापस 100 कर दिया और इसको फिक्स कर लेते हैं ताकि ये फिट हो जाए और इसको थोड़ा सा और स्केल अप कर देते हैं ताकि कोई ब्लैक बार्स वगैरह ना रहे, समथिंग लाइक दिस। और अब हम वापस आते हैं रेंडर दिस वाली में, तो अब हम प्ले करके देखते हैं। तो ये देखिए अब ये बिल्कुल सही आ गया, ठीक है। तो ये तो हो गया हमारा फर्स्ट वन। अब हम करेंगे सेकंड वाले पे। तो ये हमारा सेकंड है मैन जंपिंग रोप, तो ये हमारी सेकंड फुटेज है और प्लेस होल्डर है। तो इसको एंटर दबा के हम कॉपी कर लेते हैं, कंट्रोल सी, और इसको सिलेक्ट करेंगे एंड इसको भी राइट क्लिक करेंगे एंड प्री कंपोज कर देंगे एंड यहाँ पर again move all attributes into a new composition और यहाँ पर इसका नाम रख देंगे फुटेज प्लेस होल्डर नंबर दो एंड ओके प्रेस करेंगे। सिमिलर वे में अब इस प्लेस होल्डर को हम ओपन करेंगे, इस फुटेज को सिलेक्ट करेंगे, यू प्रेस करेंगे और इसके जो की फ्रेम्स हैं इन दोनों को हम कॉपी कर लेंगे। तो ये कॉपी करने के लिए कंट्रोल सी या कमांड सी आपको करना होगा या फिर एडिट और यहाँ से भी आप कॉपी कर सकते हैं, राइट। तो ये जैसे हमने कर लिया है, अब इसकी पोजीशन को हम कर देते हैं बंद। तो इसको यहाँ पर वापस लाके मेन जहाँ पर ये आ जाए, उसके बाद स्टॉप वॉच पे क्लिक करेंगे तो ये पोजीशन इसकी वापस हो जाएगी। एंड वापस आएंगे हम रेंडर दिस कॉम के अंदर एंड यहाँ पर जो सेकंड प्लेस होल्डर है यहाँ पर अगेन हमारी पोजीशन वाली थी तो हम बी प्रेस करेंगे। बी प्रेस करने के बाद हम यहाँ पर पोजीशन पे एक ही फ्रेम दोनों ऐड कर देंगे। तो जो सेम हमने मूव इन एनिमेशन या फिर जो ट्रांजिशन किया था वो इसके ऊपर आ जाएगा। तो ये आप देख सकते हैं। अच्छा देखिए अभी इसके अंदर ये इशू है, ये पूरा नहीं आया है यहाँ पर, ठीक है। तो इसको फिक्स करेंगे नहीं, इसको फिक्स करने के लिए हम क्या करेंगे, नीचे आएंगे सेकंड वाले की फ्रेम पे, तो सेकंड वाला जो की फ्रेम है ये आ गया first and this is the second. ये इन एरो पे क्लिक करके आ सकते हैं हम सेकंड वाले पे, तो ये हाफ आ रहा है तो इसको थोड़ा सा और हम इधर कर देंगे। अब ये फिक्स हो गया सेकंड प्लेस होल्डर। ओके, यहाँ पर हम साउंड को ऑफ कर सकते हैं। तो ऐसे करते ही आपको जितनी भी फुटेज हैं उनको हम ऐसे ही एडजस्ट कर देंगे और इसको फिक्स कर देंगे। तो मैं बाकी के भी कर लेता हूँ सिमिलर वे में। तो देखिए ऐसे ही सिमिलर वे में मैंने तीसरी वाले को भी कर दिया है। इसमें हमारा राउंडेड रेक्टेंगल वाला इफेक्ट था, तो ये वाला देख सकते हैं, ये वाला हमारा इफेक्ट था, तो हमने इसको चेंज कर दिया है और इस पे राउंडेड रेक्टेंगल भी लिख दिया है ताकि हम इसको इजीली आइडेंटिफाई कर सकें। इसको ओपन करेंगे और यहाँ से आप कोई भी रिप्लेस कर सकते हैं विद योर ऑन फुटेज, ठीक है। तो इसको भी मैं अब बंद कर देता हूँ, second place holder, first place holder. अब हम बारी है हमारी टेक्स्ट की, तो ये है टेक्स्ट वन, तो इसको भी राइट क्लिक करेंगे and will change it to pre compose.
और यहाँ पर हम लिखेंगे टेक्स्ट वन। इसको हम कॉपी कर लेते हैं ताकि हम सेकंड वाले पे पेस्ट कर सकें। ओके प्रेस कर देंगे तो फर्स्ट टेक्स्ट आ गया हमारा। ऐसे ही इसको करेंगे, कंट्रोल शिफ्ट सी भी दबा सकते हैं आप फॉर द शॉर्टकट, जिससे कि आप इसको प्री कंपोज कर सकते हैं। एंड टेक्स्ट टू हो गया हमारा। उसके बाद आएंगे ऊपर में, यहाँ पर उससे पहले तो कोई टेक्स्ट नहीं है। ओके, ये ऊपर वाला है तो इन दोनों को सिलेक्ट कर लें, कंट्रोल शिफ्ट सी, और ये टेक्स्ट थ्री हो गया एंड टेक्स्ट फोर, दोनों को सिलेक्ट कर लें, राइट क्लिक प्री कंपोज या कंट्रोल शिफ्ट सी दबा सकते हैं and this text number four. Okay, तो सारे हमारे इसके अंदर आ गए हैं, ठीक है। बाकी की चीज़ों को हमें एडजस्ट नहीं करना है और किसी को छेड़ने की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो इनको हम इजीली हाइड कर सकते हैं, लॉक कर सकते हैं, ठीक है। ये हमारे पार्टिकल्स हो गए, ये सारी चीज़ें हैं, तो ये हमारे Assets के अंदर आ जाएंगे। तो इनको हम जैसे सिलेक्ट कर लेते हैं, ये वाला सिलेक्ट कर लिया हमने, ये वाला, ये जो हमारी एनर्जी वाला था इसके जो पीछे आ रही है, ठीक है। और पार्टिकल्स, थंडर लाइटनिंग, इन सबको सिलेक्ट कर लेंगे। थंडर लाइटनिंग की two copy, ink reveal, ink reveal को तो हमें यहीं रखना पड़ेगा, अदरवाइज ये वर्क नहीं करेगा। और इन सबको अब हम प्री कंपोज कर देते हैं, ऐसे प्री कंपोज, एंड इसको हम रखते हैं Assets. तो कई बार ये प्रॉब्लम कर देता है, ऐसा हम करेंगे तो अभी देख लेते हैं अगर ये सही वर्क करेगा तो इसको हम ऐसे रख लेंगे। तो जैसे हमने ये किया तो आप देख सकते हैं सारी रील्स वगैरह सब चेंज हो गए, देख सकते हैं। तो क्योंकि ये सब आ गए हैं यहाँ पर, लेकिन इन सब की पोजीशन थी कहीं और, तो इसलिए हम अंडू करेंगे, वी डोंट वांट दैट। तो इन सबको नहीं छेड़ेंगे, हम इनको हाइड कर सकते हैं बाद में, ठीक है। तो वो हाइड करने का भी मैं तरीका आपको बताऊंगा ताकि ये थोड़ा सा क्लीन लगे। और ओके, अब लेयर्स को हाइड करने के लिए हम इस पे क्लिक करेंगे, hide all layers which has this option, ठीक है। तो अब जैसे ये वाला है, इसको हमें हाइड करना है डार्क सॉलिड को, तो इस पे क्लिक कर देंगे तो ये गायब हो गया, आप देख सकते हैं। और यहाँ पर क्लिक करेंगे अल्ट्रा एनर्जी पे तो ये गायब हो जाएगी, और इसको क्लिक करेंगे तो ऐसा करेंगे तो ये सब हाइड हो जाती है, होती है यहीं पर है बट विजिबल नहीं रहेंगी। तो जो भी इस टेम्पलेट को यूज़ करेगा वो इजीली इसको देख सकता है, इजीली उसके लिए इजी रहेगा थोड़ा सा, ताकि वो इनको रिप्लेस कर सके या इसको वर्क कर सके। तो ये क्लीन इंटरफेस रहेगा। तो देखिए जैसे अमेजिंग है। अब जैसे इसको शो करना है तो शो करने के लिए अगेन यहाँ पर क्लिक करेंगे तो ये सारी शो हो जाएंगी। इस पर क्लिक करेंगे हाइड हो तो ये हाइड हो गई हमारी, ठीक है। तो अब देख सकते हैं आप ये क्लीन इंटरफेस है। हम इनकी साउंड को सबको बंद कर देते हैं बिकॉज इसके अंदर हम साउंड नहीं चाहते हैं ओरिजिनली। तो क्योंकि अगर इसको हम रिप्लेस करेंगे किसी भी वीडियो फुटेज से तो वो उसकी अगर साउंड होगी तो वो यहाँ पर आ जाएगी एंड वो रून कर सकती है आपके इफेक्ट को, ठीक है। तो ये आ गई हमारी। तो यहाँ पर अब किसी को भी रिप्लेस करनी है तो यहाँ पे फुटेज वन प्लेस होल्डर को डबल क्लिक करके ओपन करेगा, ऐसे ही टेक्स्ट प्लेस होल्डर को डबल क्लिक करके ओपन करेगा और ये आ गया अपना टेक्स्ट, और इस पे डबल क्लिक करके यहाँ पर अपना टेक्स्ट वो चेंज कर देगा। तो यहाँ पर जो भी टेक्स्ट से लिखते हैं वो यहाँ पर वापस आएंगे तो ये अपडेट हो जाएगा, ठीक है। मैं अनडू कर देता हूँ। तो ये है सिंपल बन गया अपना After Effects का प्रोजेक्ट। और यहाँ पर भी आप देख सकते हैं इसको बिल्कुल बहुत ही अमेजिंगली हमने ऑर्गेनाइज कर दिया है, ठीक है। तो ये सॉलिड्स वगैरह हो गए हमारे यहाँ पर, तो ये प्री कॉम्स हो गई हमारी। तो यहाँ पर जो कॉम्स हैं यहाँ पर हम इसको लिख सकते हैं मीडिया प्लेस होल्डर। तो यहाँ पर एंटर करेंगे और यहाँ पर लिख देंगे हम प्लेस होल्डर्स, और या फिर हम हाँ प्लेस होल्डर्स ही कर सकते हैं। और हम बता सकते हैं कि प्लेस होल्डर वाले फोल्डर में जाओ। अगर आपको टाइमलाइन पे एक एक करके ना करना हो तो सिंपल यहाँ पर फुटेज प्लेस होल्डर वन हो गया, टू हो गया, और इसका थ्री कहाँ पर गया, तो ये यहीं कहीं होगा, ये रहा, ये रहा, और तीसरा, तो ये राउंड रेक्टेंगल, तो इसको हम इसी में ड्रॉप कर लेते हैं। तो ये आ गया हमारा, इसके अंदर नहीं आया, इसको अंदर ड्रॉप कर लेते हैं, ठीक है। तो यहीं से आप वो इसको चेंज कर सकते हैं कोई भी, ये देखिए, ठीक है। सो ये बन गया हमारा After Effects का टेम्पलेट। अब हम इसको सेल भी कर सकते हैं एनवाटो या फिर मोशन एरे या फिर अडोबी स्टॉक जैसी वेबसाइट्स पर, और हम इस पे हमारे को पैसिव इनकम आती रहेगी, हम इसको इजीली सेल कर सकते हैं। ओके, तो एक तो तरीका था ये। अब हम सीखेंगे कि इसको प्रीमियर प्रो के टेम्पलेट में कैसे कन्वर्ट करना है।
अब हम इसको सीखेंगे कि प्रीमियर प्रो के मॉगट प्रीसेट में कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं, यानी कि मोशन ग्राफिक्स कर, में कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं ताकि लोग इसको सिंपली ड्रैग एंड ड्रॉप करके यूज कर सकें। वंस अगेन ये जो है प्रीसेट्स, दोनों प्रीसेट्स आपको मिल जाएंगे हमारी वेबसाइट से।
इसको मोशन ग्राफिक्स टेम्पलेट में, प्रीमियर प्रो के मोशन ग्राफिक्स टेम्पलेट में कन्वर्ट करने के लिए, यानी कि मॉगट प्रीसेट में कन्वर्ट करने के लिए सबसे पहले हम अपना इंटरफेस थोड़ा सा चेंज कर लेते हैं। तो उसके अंदर थोड़ा स्पेस हमें यहाँ ऊपर चाहिए, ठीक है। तो अब इसको थोड़े से स्पेस को हम ऑर्गेनाइज करते हैं अपना वर्क स्पेस पे। तो यहाँ पर आएंगे और इसको ड्रैग कर लेंगे इधर, ताकि ये हमें ज़्यादा शो ना हो। तो ये वाला हमें एरिया ज़्यादा चाहिए। एंड उसके बाद आएंगे हम विंडोज़ में और यहाँ से और यहाँ से सेलेक्ट करेंगे इसेंशियल ग्राफिक्स। ऑलराइट, सो ऐसा करते ही देख सकते हैं आप ये मोशन ग्राफिक्स वाला ऑप्शन यहाँ पर ओपन हो गया है। तो अब सबसे पहले जो आपको काम करना है वो सिलेक्ट करना है अपनी प्राइमरी कंपोजिशन, जो भी कंपोजिशन का हम बनाना चाहते हैं इसके अंदर मोशन ग्राफिक्स टेम्पलेट। तो सबसे पहले इसके अंदर देखेंगे तो इसके अंदर हम बहुत सारी प्रीकॉम्स हैं, तो ये सब शो करेगा। हमने ईजिली नाम रख दिया था रेंडर दिस, तो रेंडर वाली को सिलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। अब इसको हम ले जाएंगे एक प्रॉपर फ्रेम पे, ताकि यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका प्रीव्यू हमें सही दिखाई दे। तो इसको हम ले जाते हैं लेट्स से यहाँ पर समथिंग लाइक दिस, ओके। और यहाँ पर हम इसको एज अ थंबनेल या फिर पोस्टर सिलेक्ट करेंगे, तो सेट पोस्टर टाइम, ऐसा करते ही ये वाला थंबनेल हमारा यहाँ पर शो हो गया, ठीक है। और यहाँ से अब इसका नाम हम दे सकते हैं, सो आप कुछ भी दे सकते हो। तो जैसे लिख देते हैं gym motivation टेम्पलेट, यहाँ पर आप अपना नाम दे सकते हैं, ओके। तो ये तो था बेसिक सेटअप। अब ये सारी चीजें हो गई हैं। अब हमें क्या करना है, अब हमें इसके अंदर जैसे एक तो वीडियोस के लिए, क्लिप्स के लिए फोल्डर चाहिए, एक चाहिए हमें टेक्स्ट के अंदर ताकि टेक्स्ट को रिप्लेस कर सके, ये आपको पहले डिसाइड करना पड़ेगा, ठीक है। तो।
एक तो हम चाहते हैं कि क्लिप को इजीली कोई भी रिप्लेस कर सके, दूसरे टेक्स्ट को रिप्लेस कर सके, दो ही चीज़ हैं इसके अंदर मेन, और बाकी चीज़ ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। तो अब इन्हीं को फिक्स करने के लिए हम यहाँ पर आ जाएंगे ऐड फॉर्मेटिंग में और यहाँ पर क्लिक करेंगे ऐड ग्रुप, तो एक ग्रुप आ जाएगा, फिर सेकंड ग्रुप करेंगे ऐड ग्रुप। उप्स, अगर हम ऐसे इसी के अंदर कर देंगे तो देखिए सब ग्रुप बन गए, तो हम इसको अनडू करेंगे और मेक श्योर ये वाला ग्रुप सिलेक्ट ना हो और उसके बाद ऐड ग्रुप करेंगे, ठीक है। अब इसको नेम रीनेम कर देंगे, तो सबसे पहले हम रिप्लेस करेंगे यहाँ पर अपने टेक्स्ट को, तो यहाँ पर टेक्स्ट लाएंगे और यहाँ पर लाएंगे हम अपनी क्लिप्स, ओके, ठीक है, दोनों चीज़ आ गई। तो टेक्स्ट अभी सिलेक्ट कर लेंगे और सबसे पहले टेक्स्ट में आएंगे तो टेक्स्ट प्लेस होल्डर वन, तो इसको ओपन कर लेते हैं और ओपन करने के बाद ये आ गया हमारा टेक्स्ट, ठीक है। अब यहाँ पर जो जो प्रॉपर्टीज हम चाहते हैं इसके अंदर ऐड हो, तो उसके लिए हम यहाँ पर सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर चेक कर सकते हैं सोलो सपोर्टेड प्रॉपर्टीज। तो ऐसा करने के बाद ये सारी प्रॉपर्टीज ओपन हो, हो जाएंगी जो जो हम इसके अंदर ऐड कर सकते हैं, ठीक है। तो हमें सबसे पहले तो करना है सोर्स टेक्स्ट, ताकि हम इसको चेंज कर सकें या जो भी इसको यूज करेगा इसको वो चेंज कर सके। तो उसके लिए हम इसको सिंपल ड्रैग करके एंड इसके अंदर प्लेस कर देंगे, ठीक है। और यहाँ पर जैसे इसका नाम ये बाय डिफॉल्ट जो भी हमने टेक्स्ट में लिख रखा वो आ जाता है, इसको चेंज करके हमें करना है यहाँ पर टेक्स्ट वन और ये आ गया हमारा जो भी लिखा हुआ है, जो भी टेक्स्ट है हम यहाँ पर रिप्लेस कर सकते हैं, जो भी इसको यूज करेगा वो यहाँ से इसे रिप्लेस कर सकते हैं। अब हम इसकी एडिट प्रॉपर्टीज में जाएंगे और यहाँ से इन तीनों को चेक कर देंगे। इसको चेक करने के बाद देखिए अब हम डिफरेंट फॉन्ट भी चूज कर सकते हैं, डिफरेंट साइज, साइज और डिफरेंट स्टाइल को चूज कर सकते हैं। देखिए ये सारे ऑप्शन यहाँ पर आ गए। तो अब जिसे भी यूज़ करना है वो यहाँ से कोई और भी फॉन्ट यूज़ कर सकता है, यहाँ से उसका बोल्ड वगैरह स्टाइल चूज़ कर लेगा, यहाँ से अपना जो भी साइज करना है ये सब स्टाइल चूज़ कर सकता है, ठीक है। तो टेक्स्ट वन के अंदर ये आ गए हैं। अब हमें अगर कुछ और चीज़ ऐड करनी है लाइक एनिमेशंस कहाँ से स्टार्ट हो रही है कहाँ से बंद हो रही है, वो भी हम यूज़ कर सकते हैं। अगर हम ऐसा करेंगे तो ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा और उसके अंदर जो हमारी मेन एनिमेशन है उसका वो मैसअप हो सकती है। तो बाकी चीज़ों को अवॉइड करेंगे, हम बेसिक चीज़ इसके अंदर रखेंगे और दूसरा हम इसके अंदर जैसे ट्रांसफॉर्म वाले इफेक्ट को यूज़ करेंगे। तो ट्रांसफॉर्म के अंदर क्या है, आप बाकी को बंद कर लेते हैं, इफेक्ट्स को भी बंद कर लेते हैं। ट्रांसफॉर्म के अंदर हमें चाहिए इसकी position, scale, rotation and the opacity. इन सबको सिलेक्ट करके इन सबको ड्रॉप करेंगे यहीं पर इसके नीचे। तो ये आप देख सकते हैं इसके अंदर सारी चीजें आ जाएंगी। पहले टेक्स्ट का नाम आएगा जो भी लिखा हुआ है, तो इसको हम हटा देंगे, हमें नहीं चाहिए, ताकि सिर्फ हमें पता चले कि ये पोजीशन की प्रॉपर्टीज हैं, ये स्केल की हैं, ये रोटेशन की हैं। तो इसको डिलीट कर देंगे एंड ये यहाँ पर ओपेसिटी है। तो अब इन सबको एडजस्ट कर सकते हैं, जिसको भी यूज़ करना है तो वो सारी चीज़ें एडजस्ट हो जाएंगी। तो ये हमारा टेक्स्ट हो गया, ओके। तो इसके अंदर हम सब ग्रुपिंग कर देते हैं, तो इसको सिलेक्ट कर लेते हैं और यहाँ से हम ऐड कर देंगे ग्रुप और इसका नाम रख देंगे टेक्स्ट वन, ओके। टेक्स्ट वन करने के बाद अब इसको हम ले जाएंगे ऊपर में, ये यहाँ पर और इन सबको इसके अंदर डाल देंगे। ये टेक्स्ट डल गया, ये पोजीशन उठा उठा के ये ऊपर आ रही है तो इसको नीचे ले आएंगे, ऐसे ही स्केल को ले आएंगे, रोटेशन को और ओपेसिटी को, और इसको हम कर देंगे। तो इजीली ऑर्गेनाइज रहेगा। जिसको भी पता है कि फर्स्ट टेक्स्ट वन की जो जो प्रॉपर्टीज़ हैं वो आगे हैं यहाँ पर, इनको हम एडजस्ट कर सकते हैं। और अब ऐसे ही इसके अंदर एक और ग्रुप ऐड करेंगे। तो सब ग्रुप करने के लिए टेक्स्ट को सिलेक्ट करेंगे, यहाँ पर ऐड ग्रुप, और अब की बार टेक्स्ट टू ना इसका नाम रख देंगे हम। अब ये टेक्स्ट टू हो गया। अब ये हमारा टेक्स्ट वन था, इसको हम बंद कर देंगे एंड ओपन करेंगे टेक्स्ट टू। तो टेक्स्ट टू को ओपन कर लेंगे, यहाँ से अगेन सिलेक्ट करेंगे एंड यहाँ पर सोलो सपोर्टेड प्रॉपर्टीज पे क्लिक कर देंगे। सबसे पहले हमें सोर्स टेक्स्ट को ऐड करना है, तो इसको हम ड्रैग करके ड्रॉप कर देते हैं टेक्स्ट टू के अंदर। ये आ गया, यहाँ पर आ गया अपना टेक्स्ट टू लिख देते हैं ताकि इजीली आइडेंटिफाई कर सकें। एंड अब की बार हमें ये प्रॉपर्टीज़ चेक करने की जरूरत नहीं, अब ये सारी ऑटोमेटिकली आ जाएंगी, ठीक है। और उसके बाद हम आ जाते हैं यहाँ पर ट्रांसफॉर्म के अंदर। तो पोजीशन, स्केल, रोटेशन, मैंने कंट्रोल प्रेस किया है और इन सबको सिलेक्ट कर लिया इकट्ठे एक ही बार में, और यहाँ से हम ड्रॉप कर देंगे इसके अंदर, ठीक है। तो यहाँ पर अगेन हमें इसको थोड़ा सा क्लीन करना पड़ेगा, इनको पोजीशन दिखाना पड़ेगा, और ऐसे ही करके मैं सबको क्लीन कर लेता हूँ एंड फिर नेक्स्ट स्टेप पे चढ़ते हैं। ऐसे ही करके आपको सारे टेक्स्ट को इसी तरह से ऐड कर लेना है। Text two, three, four, okay, four text है हमारे, तो फोर टेक्स्ट के अंदर सेम ऐसे ही करना है। तो आप देख सकते हैं ऐसा करके मैंने सारे सबको ऐड कर दिए सब टेक्स्ट को। तो text one, text two, text three सब इसके अंदर मैं ऐड कर चुका हूँ। तो जैसे ये वाला सीन था फोर्थ वन, मैं आपको शो करूँ तो इसके अंदर दो टेक्स्ट है, तो एक तो ये है और एक सेकंड वाला टेक्स्ट है। तो इसके लिए मैंने क्या किया है, सबसे पहले ऊपर फर्स्ट वाले को ऐड कर दिया है और उसकी पोजीशन, स्केल, रोटेशन, ओपेसिटी आ गए और ये सेकंड वाला टेक्स्ट आ गया, ठीक है। तो ये ऐसा करके हमने सारी चीज़ें तो ऐड कर दी, लेकिन अगर किसी को इसका कलर चेंज करना है, लाइक ये नहीं चाहिए, रेड या वाइट नहीं चाहिए, कोई और कलर चाहिए, वो तो ऑप्शन इसमें हमने ऐड किया नहीं और इसके अंदर भी वो ऑप्शन है ही नहीं। कहीं पे भी आप देखोगे तो फिल का ऑप्शन है ही नहीं। फिल और स्ट्रोक यहाँ पर शो तो कर रहा है लेकिन कोई कलर का ऑप्शन इसके अंदर नहीं आ रहा है। तो इसको फिक्स करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, ये ऑप्शन ऐड करने के लिए तो पहले इनको बंद कर लेते हैं प्रॉपर्टीज को। तो पहले ये वाली सिलेक्ट है, इसको सिलेक्ट कर लेते हैं और हम इस पे अप्लाई करेंगे एक इफेक्ट फिल। तो उसके लिए कंट्रोल स्पेस दबाएंगे अगर आपने F X console plugin install किया हुआ है, अदरवाइज इफेक्ट्स में जाके आप सर्च कर सकते हैं फिल। और फिल करने के बाद यहाँ पर ये आ जाएगा फिल, इसको हम सिलेक्ट कर देंगे। फिल को सिलेक्ट करते ही बाय डिफॉल्ट इसके अंदर रेड कलर आता है, तो हम यहाँ से अब देखेंगे तो ये वाला कलर भी वो ब्लैक सॉरी रेड हो गया। अब इसको यहाँ से क्लिक करके चेंज कर देते हैं व्हाइट। ओके, तो इसको हम वाइट कर लेते हैं। ऐसे ही सिमिलरली इस पे हम अप्लाई करेंगे फिल, तो इस पे रेड आ जाएगा और जो हमें रेड चाहिए, ठीक है। अब हम दोबारा इनकी प्रॉपर्टीज को ओपन करेंगे तो सबसे पहले टू है, इस पे आएंगे और सबसे नीचे आएंगे, यहाँ पर देखिए फिल वाला ऑप्शन है एफ एक्स में, इसको ओपन करेंगे और यहाँ पर आ गया एफ कलर का ऑप्शन, ठीक है। तो ये है हमारा नीचे वाला टेक्स्ट।
ये तू है थर्ड, तो इसके लिए हम ये कौन सा है हमारा, ये हीरो है और ऊपर जाएंगे तू है, ठीक है। तो ये वाला है। अब यहाँ से हम इसको पकड़ेंगे, इसको बंद कर देते हैं, ओके। फिल वाला आ गया, इस कलर को पकड़ेंगे और यहाँ से हम यहाँ पर ऐड कर देंगे, ठीक है। और यहाँ से फिल कलर, तो यहाँ से कलर हम या फिल कलर को आप ऐसे भी रख सकते हैं या हटा सकते हैं या कलर कर सकते हैं। यहाँ से वो कोई भी कलर चेंज कर सकता है, लाइक यहाँ से हम अगर ये वाला ले लेते हैं तो ये देखिए हो गया टेक्स्ट उसी कलर का। तो हम वापस कर देते हैं इसको वाइट। एंड ऐसे ही हम सेकंड वाले टेक्स्ट का करेंगे, तो वो है हीरो वाला और उसके अंदर हम ये ऊपर में है तो इसको सिलेक्ट करेंगे और यहाँ से हम आ जाएंगे इस पे नीचे फिल में एंड ये वाले कलर को उठा के यहाँ पर ड्रॉप कर देंगे। तो ये हमारा सेकंड कलर आ गया इसका। ऐसा करते ही अब हमें क्या करना है, इसी इफेक्ट को सेम फिल को कॉपी कर लेते हैं यहाँ से, जैसे कि ये रेड वाला तो इसको कॉपी कर लेते हैं फिल को और ऐसे ही बाकी टेक्स्ट पे भी ऐड कर देंगे। सो थर्ड के अंदर दो थे तो भाई जैसे ये वाला है तो इस पे रेड है तो इस पे हम अप्लाई कर देंगे, कंट्रोल we से पेस्ट कर देंगे और जो नीचे वाला है इसका और इसमें से ऊपर इफेक्ट्स कंट्रोल से फिल को कॉपी कर लेंगे और सेम यहाँ पर तीसरे टेक्स्ट में आएंगे तो ये नीचे वाला है तो वाले पे और इस पे पेस्ट कर देंगे तो ये वाइट आ गया, ठीक है। और ऐसे ही अब इसको ओपन करेंगे और इसको हम थर्ड वाले टेक्स्ट के अंदर ऐड कर देंगे, ठीक है। तो ऐसा करके हम सभी टेक्स्ट के ऊपर सेम फिल इफेक्ट अप्लाई कर देंगे और उसको यूज कर लेंगे और इसके अंदर हम ऐड कर देंगे ताकि एक ऑप्शन हमारे कलर चेंज करने का रहे इसके अंदर। तो ये करने के बाद मैं इसको क्विकली कर लेता हूँ और फिर चलो इसको हम कर लेंगे, तो मैं इसको बाद में कर लूँगा, अभी आपको दिखा देता हूँ अब इसके अंदर जो हमने वीडियो यूज़ किया है उसको कैसे चेंज करना है, ठीक है। तो उसके लिए प्लेस होल्डर बनाना पड़ेगा, तो हम आ जाएंगे नीचे यहाँ पर, तो फुटेज वन प्लेस होल्डर, तो इसको ओपन करेंगे तो ये हमारी फुटेज वन है, इसका हम नाम चेंज करके चलो कोई बात नहीं इसको ऐसे ही रख लेते हैं। तो ये आ गया हमारा फुटेज वन, तो यहाँ पर क्लिप और क्लिप्स के अंदर हम सिंपली इसको यहाँ से ड्रैग करके यहाँ पर ड्रॉप कर देंगे, ठीक है। और ये अगर आपने After Effects का लेटेस्ट वर्जन यूज़ किया है तो इसके अंदर I think ये दो हज़ार इक्कीस या तेईस के अंदर आ गया था I think. अब जैसे ये आ गया और यहाँ से अब हम इसको सिलेक्ट कर लेंगे और यहाँ से कर देंगे क्लिप वन, ओके। तो ये हमारी क्लिप वन हो गई और यहाँ से इसका सेट थंबनेल कर लेंगे, सेट थंबनेल इमेज, तो इसको ये थंबनेल इमेज इसकी आ गई है, ठीक है, ताकि यहाँ से हम उसको दिखे कि यहाँ पर कौन सी वाली इमेज है और कौन सी वाली क्लिप है, उसे चेंज कर सकते हैं। By default scale to fill रहेगा, इसके अंदर सारे ऑप्शन आ जाते हैं, वो कोई प्रॉब्लम नहीं है। जो भी अभी हमारी बाय डिफॉल्ट पोजीशन है वो उसकी ऐसे ही रहेगी, ठीक है। आप चाहें तो इसके एक्स्ट्रा कंट्रोल को ऐड कर सकते हैं, वो ऑटोमेटिकली हो जाएंगे। तो ऐसे क्लिप वन हो गई। अब हम क्लिप टू ऐड करेंगे तो वापस जाएंगे, इनको मैं बंद कर लेता हूँ यहाँ से फुटेज टू एंड ये सेकंड को ड्रॉप करेंगे यहाँ पर, इसका नाम चेंज कर देंगे क्लिप नंबर टू, इसके भी पोस्टर को और थंबनेल को सेट कर देंगे, सेट थंबनेल इमेज, ओके। ऐसे ही थर्ड वाले में चले जाएंगे, थर्ड है हमारी ये वाली, इसको भी ड्रॉप करेंगे यहाँ पर एंड इसको भी चेंज कर देते हैं क्लिप नंबर थ्री, इसका भी सेट थंबनेल इमेज कर देते हैं, ओके। तो वो ईजिली अब इसको ड्रैग एंड ड्रॉप कर सकते हैं, ठीक है। अब फाइनल आपका स्टेप रह गया, वंस एवरीथिंग इज डन, उसके बाद एक बार आपको दोबारा चेक कर लेना है कि कोई चीज़ मिस ना हो गई हो, ठीक है। उसके बाद आपको सिंपल यहाँ पर क्लिक करना है एक्सपोर्ट मोशन ग्राफिक्स टेम्पलेट पे। तो अभी ये हुआ नहीं, बट मैं इसको शो करके दिखा रहा हूँ। मैंने इसके अंदर फिल वाली ओपेसिटी वगैरह को रह, को ऐड करना है, वो मैं बाद में कर लूँगा। तो अभी दिखाता हूँ सेव प्रोजेक्ट। ये सेव प्रोजेक्ट के लिए पूछेगा फर्स्ट ऑफ ऑल, और उसके बाद ये एक्सपोर्ट करेगा एंड यहाँ से ये टाइम शो कर रहा है कितना टाइम लगेगा। अगर आपको प्रोजेक्ट हैवी है तो थोड़ा सा टाइम लग सकता है, क्योंकि आजकल ये प्रीव्यू भी ऐड करता है, तो एक छोटा सा स्मॉल वीडियो भी उसके अंदर ऐड करता है प्रीव्यू का। तो ये एक वार्निंग कभी कभी आपको शो कर सकता है। Trimming and, and applied time effects on media replacement will be ignored when motion graphics template is applied in Premiere Pro, ठीक है। तो आपको सिंपली ओके प्रेस कर देना है और यहाँ से अभी आपको चूज करेगा कि आपको कहाँ पर सेव करना है। तो यहाँ से लोकल ड्राइव है या local template folder, local drive हम चूज करेंगे और यहाँ से ब्राउज करके हम सिलेक्ट कर लेते हैं कोई भी अपनी ड्राइव। तो एक फोल्डर सिलेक्ट कर लेते हैं, मैं ज़्यादातर इसके अंदर रखता हूँ और उसके बाद हम कर देंगे सेव। और यहाँ से ये बाय डिफ़ॉल्ट चेक होंगे, अगर कोई मोशन ग्राफिक्स के अंदर कोई फॉन्ट अवेलेबल नहीं है तो ये वार्निंग शो कर देगा। अगर किसी इस मोशन ग्राफिक्स के लिए After Effects इंस्टॉल होना जरूरी है तो वो भी ये वार्निंग दे देगा कि ये, ये इंस्टॉल कर लो, अदरवाइज ये वर्क नहीं करेगा। और यहाँ पर हम कीवर्ड्स दे सकते हैं, लाइक ये किस चीज़ का टेम्पलेट है, तो जो भी इसको यूज़ करेंगे यूज़र एंड यूज़र इसको ईजिली फाइंड आउट कर सके। तो हम कर सकते हैं gym motivation, तो ईजिली जो भी आइडेंटिफाई कर सकते हैं, यानी कि मोशन ग्राफिक्स टेम्पलेट में अगर उसके बहुत सारे दूसरे टेम्पलेट इंस्टॉल हैं उनको वो इजीली फाइंड आउट कर सके हमारे टेम्पलेट को, तो और इजीली यूज़ कर सके। तो ये हम ऐड कर सकते हैं कुछ कीवर्ड्स एंड प्रेस कर सकते हैं ओके। ओके करने के बाद देखिए यहाँ पर ये बताएगा कि जो दो, दो फॉन्ट हैं ये अडोबी में अवेलेबल नहीं है, तो ये एक्स्ट्रा इंस्टॉल करने होंगे। बाकी ये चीज़ें हम उनको बता देंगे ऑलरेडी अपने जब हम प्रोजेक्ट यूज़ करेंगे, अदरवाइज वो कोई दूसरा भी यूज़ कर सकता है, that's not a big problem, okay, क्योंकि हमने ऑप्शन दिया है फॉन्ट चेंज करने का। और ओके प्रेस कर देंगे, उसके बाद ये वीडियो प्रीव्यू बनाएगा और फाइनली ये हो जाएगा और उसके बाद मैं आपको शो करूंगा फाइनल कंप्लीट होने के बाद, ठीक है। तो ये देख सकते हैं आप, ये हमारा प्रीमियर प्रो का प्रीसेट हो गया। हम प्रीमियर प्रो मैंने ओपन कर लिया है। यहाँ पर सिंपली इसको ड्रैग एंड ड्रॉप कर देना है। ड्रैग एंड ड्रॉप करने के बाद ये इंस्टॉल हो जाएगा और यहाँ से इसको हम अपने टाइमलाइन पे ड्रॉप कर लेंगे और इसको सिलेक्ट कर लेंगे। और सिलेक्ट करने के बाद देखिए यहाँ से हम ऊपर जाएंगे एसेंशियल ग्राफिक्स में, और एसेंशियल ग्राफिक्स में जाने के बाद यहाँ पर देखिए सारे ऑप्शन हमारे पास आ गए हैं। हम टेक्स्ट को चेंज कर सकते हैं, यहाँ से हम टेक्स्ट की पोजीशन सब कुछ हम इसके अंदर चेंज कर सकते हैं और अपनी ये वीडियो है इनको हम चेंज कर सकते हैं अपने वीडियो के साथ। अच्छा, जो आपको ये देना भी मैंने इसके अंदर क्लिप इंक्लूड कर दी है, लेकिन अगर आप टेम्पलेट बना रहे हैं तो उसमें आपको क्लिप्स को नहीं देना है क्योंकि ये अलाउ नहीं है हम क्लिप्स किसी दूसरे को दे दें, ठीक है, तो उससे प्रॉब्लम हो सकती है। तो इसीलिए हम यहाँ पर कोई भी अपनी एक ये जो हमारी ओरिजिनल क्लिप्स हैं इसके अंदर रिप्लेस कर देंगे विद क्लिप, ऐसे कोई इमेज बना देंगे जिस पे लिखा होगा रिप्लेस योर फुटेज और your replace with your clip, ऐसे one replace with clip your two, ऐसे करके हम इसको एक्सपोर्ट करेंगे जब ये मोशन है ग्राफिक्स हमने जब स्टार्टिंग में एक्सपोर्ट किया था। अभी के लिए मैंने नहीं किया है ताकि आपको शो कर सकूं। सो आई होप आपको सारी चीज़ें क्लियर हो गई। अगर कोई स्टिल डाउट है या क्वेश्चन है तो you can still ask in the comment section.
Next video का टॉपिक कौन सा होना चाहिए प्लीज़ कमेंट जरूर करें, क्योंकि आप लोगों के कमेंट मैं जरूर पढ़ता हूं, सबके रिप्लाई कोशिश करता हूं देने की, और आपके कमेंट से ही मैं नेक्स्ट वीडियो का टॉपिक चूज करता हूं। सॉरी काफ़ी लेट वीडियो आ रहा है क्योंकि आपको पता है मुझे डेंगू हो गया था और मैं काफ़ी सीरियस हो गया था। काफ़ी एक डेढ़ महीने से अभी तक मेरी वीकनेस बहुत ही ज़्यादा है, रिकवर नहीं हो पाया हूँ मैं अभी तक, बट स्टिल जैसे भी टाइम लगता है, जितनी भी हिम्मत होती है आप लोगों के लिए मैं वीडियो बनाने की कोशिश करता हूँ। बस आप लोगों का प्यार और सपोर्ट है जो मुझे मोटिवेट करता है नए नए वीडियो बनाने के लिए। And I promise to bring more useful videos for you. और आपको सिर्फ वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है। Till then keep editing and unleash the creative in you. Bye.